भारतवर्ष की गरिमा को बनाए रखा है, जिम्मा उठाया है भारत माता के सच्चे सपूत, शांति के अग्रदूत Shri Devkinandan Thakur Ji Maharaj ने। महाराज श्री और विश्व शांति सेवा चैरिटेबल ट्रस्ट द्वारा पूरे विश्व में आध्यात्म सेवा और शांति का संदेश दिया जा रहा है। इसी कड़ी में शांति के अग्रदूत Shri Devkinandan Thakur Ji Maharaj के पावन सानिध्य में देश की नई पीढ़ी में आध्यात्म के संचार के लिए महाराज श्री देश के अनेकों शहरों में अपने प्रवचनों के द्वारा लोगों के दिलों में नया उत्साह भर रहे हैं और आध्यात्म का संचार कर रहे हैं। अनेकानेक लोग विश्व शांति के महायज्ञ में आहुति डाल चुके हैं, जिसके माध्यम से अनेकों भक्तों को भगवत शरणागति प्राप्त हुई है। ईश्वर से प्रार्थना है कि महाराज श्री इसी तरह जनमानस का अपने प्रवचनों द्वारा कल्याण करते रहें।
शिवविरञ्चिनुतं शरण्यं भृत्यार्त्यहं प्रणतपाल भवाब्धिपोतं वंदे महापुरुषते चरणारविन्दम। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःख भाग भवेत्। सभी एक बार प्यार से बोलेंगे और जोर से बोलेंगे। You are young ना, तो दुनिया को पता चलना चाहिए कि आप लोग सब यंग हैं, जवान हैं। जोर से बोलिए एक बार। आज भी मुझे कन्याओं की, बहन बेटियों की संख्या ज़्यादा लग रही है और हमारे यंग बच्चों की भी कम नहीं है, वो भी बहुत बड़ी तादाद में आए हैं आज। आप सबका स्वागत है। Welcome to all of you. This is a new class, today is new beginning.
आप लोग हर दिन एक नई क्लास ज्वाइन करते हैं, उसमें एक नया सब्जेक्ट होता है। एक एक सब्जेक्ट पे आप बहुत ध्यान देते हैं, कंसंट्रेट करते हैं अपने माइंड को, अपने दिमाग को। लेकिन ये जो आज का कॉन्सेप्ट है, this is not common concept. If you understand this concept, it means you understand your life. This class doesn't teach you how to earn money. This class teaches you how to live life. How to earn money, this is a simple way. Do you know how many people in this world, they are earning money without go to school? Yes or not? Yes or not? Dhirubhai Ambani का नाम सुना है? और न जाने कितने ऐसे लोग हैं जो स्कूल नहीं गए लेकिन उन्हें पैसा कमाना आ गया। लेकिन इस संसार में अगर हमारा जन्म हुआ और गधों की तरह जिंदगी जी के मर गए, it means we are fail in life. सबसे पहले आप बताओ, क्लास में फेल होना है कि pass? No one can want fail, right? एक क्लास में अगर फेल हो गए तो दोबारा ट्राई कर सकते हैं, पास हो सकते हैं। लेकिन लाइफ में अगर फेल हो गए तो there is a no chance again, कोई चांस नहीं है। गया तो, और मौत कभी कह के नहीं आती my dear. वो बचपन में भी आ सकती है, वो जवानी में भी आ सकती है, मे बी वो बुढ़ापे में भी दुख देती रहे, लेट से आए। कितने लोग हैं जो बुढ़ापे में मौत मांगते उन्हें मिलती नहीं। एक आध को जानते हो कि नहीं? मैं तो बहुतों को जानता हूं। मैं तो जहां जाता हूं इतने लोग मिलते हैं, उनमें से ऐसे भी लोग मिलते हैं जो मौत मांगते हैं लेकिन उनकी किस्मत में मौत नहीं है। इन सभी प्रश्नों पर आज हम और आप चर्चा करेंगे। Questioning is better than answering, right? Now start. और आपकी परीक्षा शुरू होती है कि आपके क्वेश्चन कैसे होते हैं।
आपके क्वेश्चन आपकी योग्यता का दर्शन कराते हैं। याद रखना, पैसे कमाने वाले क्वेश्चन मत करना आज लाइफ में। ये तो हर जगह करते हो, बार बार करते हो। आज आपके क्वेश्चन ऐसे होने चाहिए जिससे पता लगे कि हाँ, मेरे सामने देवास के कुछ योग्य बच्चे बैठे हैं। सबसे पहले साधुवाद हमारे सरकार के शिक्षा मंत्री के जो घर से पधारी हैं, उनका बहुत बहुत स्वागत है। और आज यहाँ पहली बार तमाम स्कूल के संचालक और टीचर महोदय भी आए हैं, उनका भी बहुत बहुत साधुवाद है और धन्यवाद है। आप लोग सब स्कूल में बच्चे वही पढ़ते हैं जो शिक्षक पढ़ाते हैं, और स्कूल में वो पढ़ाया जाता है जो सरकार निश्चित करती है। और आज मध्य प्रदेश के तीनों त्रिवेणी संगम है, यहाँ बच्चे भी हैं जो पढ़ते हैं, स्कूल वाले हैं जो पढ़ाते हैं, और सरकार के प्रतिनिधि भी हैं यहाँ पर जो कि तय करते हैं क्या पढ़ाना चाहिए। और आज की क्लास मैं ये कह सकता हूं एक रिकॉर्ड हो सकती है इस संसार के लिए, एक इस वर्ल्ड के लिए, क्योंकि हम लोग यहाँ ये नहीं सीखने जा रहे कि पैसा कैसे कमाया जाए, जॉब कैसे मिले, इंटेलिजेंट कैसे बना जाए। आज हम कुछ और सीख रहे हैं और वो हम बताएंगे अभी। तो आप सब अगर कोई क्वेश्चन करना चाहें बच्चे, और कोई भी सीनियर आज हाथ नहीं उठाएगा, जिसकी शादी हो गई है उसके लिए क्लास है, लेकिन क्वेश्चन करने के लिए नहीं है। सिर्फ अनमैरिड बच्चे ही आज इस क्लास में क्वेश्चन कर सकते हैं, ये मैं स्पेशली कह रहा हूं। आप लोग सिर्फ सुने, मैं भी कई सीनियरों को पता चले कि हमने भी अपनी लाइफ में क्या कमियां की हैं, क्या गलतियां की हैं, और जो कमी हमने की है वो हम अपने बच्चों को न करने दें। मैं भी ये आप लोग सीख सकते हैं। तो कौन कौन बच्चे प्रश्न करना चाहते हैं? आपका कल प्रश्न हुआ था, don't say again, okay, don't. जिनके क्वेश्चन हो चुके हैं, क्योंकि औरों को भी मौका मिलना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को। आप खड़े हो जाइए। हम्म, आप नाम, उम्र जरूर बता दें, जिससे पता चले कि आप यंग हैं।
गुरुजी राधे राधे।
राधे राधे।
मेरा नाम योगेश मलगाए है सर। गुरुजी मैं बुरहानपुर से हूँ और मेरी उम्र है पच्चीस वर्ष।
फ्रॉम नहीं बताना, एज और नेम बताना है। हाँ,
गुरु जी सबसे पहले तो आपसे एक मेरी प्रार्थना है कि जो ब्रज की भाषा में तू शब्द का उपयोग करते हैं तो मुझे तो बड़ी प्यारी लगती है वो भाषा, और जब आप तू बोलते हैं तो ऐसा लगता है कोई गोपी बोल रही है मुझे तू। लेकिन बहुत से व्यक्ति ऐसे हैं जो कहते हैं वृंदावन जाते हैं और गिरिराज जी में दर्शन करते हैं, तब वहाँ पे जो पुजारी लोग हैं वो भी तू से सब माताओं को भी कहते हैं, तो कुछ लोगों को बुरा लगता है। लेकिन अगर कोई ब्रजवासी अगर हमें कुछ भी कह दे तो उसका बुरा नहीं मानना चाहिए। तो मैं आपसे प्रार्थना करता हूँ कि आज जब आप कथा कहेंगे तो देवास के भक्तों को भी इसका महत्व समझाए कि तू का बड़ा महत्व है, ब्रज भाषा मतलब बहुत प्यारी है। और
अच्छा, मैं बता दूं, क्वेश्चन यही था
नहीं गुरुजी, क्वेश्चन ये है कि हम बरसाने गए थे तो वहाँ पे जो अष्टसखी जी का मंदिर है, तो अष्टसखी जी का मंदिर थोड़ा अंदर की साइड है और काफ़ी प्राचीन है, तो वहाँ पे कोई भी भक्त दर्शन करने के लिए नहीं जाते, लेकिन हम लोग गए थे। तो मैं चाहता हूँ कि गुरुजी हम भी ऐसा कुछ करना चाहते हैं कि वो अष्टसखी का मंदिर भी मतलब लोग दर्शन करने जाए, काफ़ी अंदर है, मतलब कुछ ऐसा बनना चाहिए वहाँ पर, ताकि हम लोग मतलब सहयोग करना चाहते हैं उसमें।
जी, ट्राई करेंगे। आपने कहा उसके लिए धन्यवाद। माइक दे दीजिए,
राधे राधे।
माइक दे दीजिए।
गुरुजी राधे राधे।
हम्म, राधे राधे।
आ, जैसा कि कल आपने कथा में कहा था ब्रह्मा जी के बारे में कुछ, तो मैं उसी से रिलेटेड कुछ पूछना चाहूँगा। श्रीमद् भागवत गीता में हमेशा कृष्ण लीला एवं कृष्ण भक्तों के बारे में ही बताया गया है, लेकिन कृष्ण जी ने कहा है कि मैं ब्रह्मा जी के रूप में भी समाता हूँ। जैसा कि कल आपने बताया था कि कृष्ण जी ब्रह्मा जी के अवतार में पधारे थे, तो भगवत गीता में ब्रह्मा जी की लीलाओं का वर्णन क्यों नहीं किया, क्यों नहीं कहा गया है?
भगवत गीता में कि भागवत में?
भागवत भागवत जी में
भगवत गीता में और भागवत में क्या अंतर है?
भगवत गीता में कृष्ण लीलाओं के बारे में बताया गया है और भागवत जी में संपूर्ण रामायण और इसके बारे में बताया गया है।
संपूर्ण किसके बारे में?
आ, रामायण जी और इनके बारे में बताया गया है।
Bhagavat is different, Bhagavad Gita is different. Someone understand कि ये एक ही है, ऐसा नहीं है। गीता जो कृष्ण ने महाभारत के समय अर्जुन को सुनाई थी वो गीता है, और भागवत जो सुखदेव जी ने परीक्षित को सुनाई थी वो भागवत है। ये दो ग्रंथ हैं। ब्रह्मा जी की भी तमाम कथाएं सृष्टि बनाई ब्रह्मा जी ने, भागवत में उनकी भी चर्चा आती है, और ये हमने थर्ड डे सुनाई थी। ब्रह्मा जी की तमाम लीलाएं हैं भागवत में, अगर आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत कुछ ब्रह्मा जी के विषय में समझने को भागवत में मिलेगा। ठीक है, बैठ जाइए। और आप खड़े हो जाओ।
कोशिश करें कम शब्दों में क्वेश्चन करें जिससे ज़्यादा लोगों को अवसर मिल सके।
जी गुरुदेव, सबसे पहले आपके पावन चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम और राधे राधे। मेरा नाम मदन प्रजापत है और मेरी उम्र अट्ठारह वर्ष है। जी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, मेरे तीन क्वेश्चन है, मैं तीनों साथ कर सकता हूँ सर?
एक ही में कर डालो, तीनों को मिक्स करके। हाँ, एक ही में आ जाएंगे।
जी गुरुदेव, मैं जब वृंदावन आया था गुरु दीक्षा लेने, तो मैं बचपन से ही आपका आपको टीवी पे सुनता हूँ, तो मुझे बहुत प्रेरणा मिली है।
तो अभी भी तो बचपन ही है तेरा,
जी नहीं, पहले मतलब पर तो मैंने घर पे बताया नहीं था, मैं बिना बताया आया था।
अब कौन सा तू।
तो फिर घर पे जाके बताया तो उन्होंने बताया कि घर पे बिना बताया ही गए तो गुरु दीक्षा का फल नहीं मिलता है उससे।
हम्म किसने कहा?
घर पे किसी ने भी कहा गुरुजी।
वो तो महान ज्ञाता हैं, शास्त्रज्ञ हैं।
तो पर आप बताते हो कि अच्छा काम करने के के लिए किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है।
ध्रुव ने भी नहीं पूछा था मम्मी से कि मैं नारद जी को गुरु बना रहा हूं। It's okay. हम्म
गुरुदेव, मेरी दूसरी बात यह है कि जो गुरु मंत्र आपने दे रखा है वो सिद्ध कैसे होता है गुरुजी?
वो ऑलरेडी सिद्ध है। ये जो मैं आप लोगों को, जो हम लोग जो निम्बार्क संप्रदाय से आपको दीक्षा मिलती है, आप सबसे पहले समझ लीजिए, this is not my personal way, ये मेरा रास्ता नहीं है, ये ऑलरेडी सिद्ध है। क्योंकि हजारों वर्ष पूर्व से आचार्यगण इसी मंत्र को जपते चले आ रहे हैं, हजारों वर्ष से। तो ये तो ऑलरेडी सिद्ध है, इसे सिद्ध करने की जरूरत नहीं है। इसको जितना आप जपते चले जाएंगे उतना प्रभाव ही आपके जीवन में दिखाता चला जाएगा।
जी गुरुजी, लास्ट बात यह है कि मेरा शुरू से ही बहुत मन है कि आपका भी आगमन हमारे शहर में हो गुरुजी, परंतु किसी हम हम इतने अभी योग्य नहीं है जो आप जैसे महान संत हमारे उधर आए, तो मुझे ऐसा क्या करना चाहिए जिससे आप वहाँ पर आ...
क्यों देवास में ही रहते हो? कहाँ कहाँ रहते हो?
जी मैं मंदसौर ज़िले के सीतामऊ तहसील के तितरोद गांव में रहता हूँ गुरुदेव।
तो ये पापा के साथ आए हो?
नहीं, मैं अकेला ही आया हूँ।
अच्छा चलो कोई बात नहीं, भगवान से प्रार्थना करते हैं कि अतिशीघ्र आपकी इच्छा पूरी हो। ठीक है, दे दीजिए माइक, माइक दे दीजिए।
जी गुरुदेव, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
और भाई लोग, आप लोगों से बाद में पूछेंगे, कन्याओं से बाद में पूछेंगे, पहले इनको समझ लें। आप खड़े हो जाइए पीछे और कम शब्दों में क्वेश्चन करें, यही प्रार्थना है आप सबसे।
गुरुजी राधे राधे।
राधे राधे।
मेरा नाम हिमांशु है और मेरी उम्र पच्चीस वर्ष है। और गुरुजी मैं ये पूछना चाहता हूँ, क्या गुरु दीक्षा एक बार अगर ले लेते हैं तो क्या दूसरी बार लेना ज़रूरी है? और एक क्वेश्चन और कि गौ सेवा कैसी होनी चाहिए?
देखिए मैं आपको बता दूं, एक गुरु सिर्फ एक होते हैं। अगर हमने दीक्षा एक बार ले ली है तो हमें दूसरी बार दीक्षा नहीं लेना चाहिए। जैसे हमारा पिता एक होता है, हमारा पति एक होता है, हमारी पत्नी एक होती है, ठीक वैसे ही हमारा आराध्य एक होता है और हमारा गुरु भी एक होता है और हमारा धर्म भी एक ही होता है।
आजकल तो मॉडर्न समय है, यहाँ पति बदलने का रिवाज है, पत्नी बदलने का रिवाज है, धर्म बदलने का रिवाज है, तो लोग गुरु भी बदल लेते हैं। लेकिन ये ठीक नहीं है, आध्यात्मिक दृष्टिकोण से ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। जैसे पति, पिता, परमात्मा, गुरु, धर्म, ये सब एक ही होने चाहिए। हमारा धर्म वही जिसमें हमारा जन्म हुआ है। लोग पैसे की खातिर धर्म बदल लेते हैं, लोग अपनी इच्छाओं की खातिर धर्म बदल लेते हैं। इसका मतलब है कि वो तो डूब ही जा रहे हैं। आपसे निवेदन है कि आप अगर दीक्षा ले रखी है, बाकी शिक्षा गुरु बहुत हो सकते हैं, दीक्षा गुरु सिर्फ एक होते हैं। दूसरी बात, गौ सेवा। गौ सेवा के लिए तो देखो आपको तन मन धन तीनों चीज न्यौछावर करनी होती है। आप पूर्णतः समर्पित होकर, मैं ये नहीं कहता कि अपना घर काम छोड़कर, लेकिन हाँ घर के काम के साथ साथ एक ये भी सोचें कि हमें गौ माता की भी सेवा करनी है, जो हमें दुग्ध पान कराती है, जो हमें अमृत देती है, जिसके घर में रहने से तमाम रोग खत्म हो जाते हैं, ऐसी गौ माता का भी देखभाल करते रहें, ये बहुत अच्छी बात है। ठीक है, याद रखें। राधे राधे।
राधे राधे।
आप खड़े हो जाइए। फिर कह रहा हूं, कम शब्दों में आप क्वेश्चन करें जिससे मुझे ज़्यादा समय मिले और लोगों तक पहुंचने के लिए।
गुरुजी राधे राधे।
राधे राधे।
मेरा नाम अभिक तिवारी है, उम्र तेईस वर्ष है। मैं आपसे एक निवेदन करना चाहूँगा कि जैसे आप धर्म के बारे में बताते हैं, दूसरे महाराजों को भी मैं सुनता हूँ, वो कथा करते और चले जाते हैं, मगर अपने धर्म के ऊपर अभी क्या बीत रही है, क्या प्रॉब्लम फेस कर रहा है अपना धर्म, वो कोई नहीं बताता। तो जैसे आप लोगों की अगर कोई काउंसिल वाउंसिल है तो आप उनमें बताएं कि कथा करने के दौरान अपने धर्म के ऊपर क्या बीत रही है, क्या हो रहा है, तो उससे सब बच्चे अवगत होंगे तो अपने धर्म से दूर भी नहीं रहेंगे।
नहीं, आपको नहीं लगता कि मैं बताता हूं?
नहीं, आपकी कथा मैं सुनता हूँ रेगुलर, आप बताते हो मगर दूसरे नहीं बताते हैं।
नहीं तो वो दूसरों पे तो मेरा अधिकार नहीं है, लेकिन हाँ मैं अपने आप से तो कोशिश करता हूं।
ऐसा ऐसा
आज की ये क्लास किसके लिए है?
वो ज़्यादा से ज़्यादा लोग बताएंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्तित्व के पास पहुंचेगा वो, ऐसा।
नहीं, आजकल सोशल मीडिया बहुत थोड़ा इफेक्टिव हो गया है, तो ये काम तो आप भी कर सकते हो, सबको करना चाहिए।
हाँ ठीक।
आप सोशल मीडिया पे सिर्फ हीरोइन लाइक करोगे, ये हीरो लाइक करेंगी लड़कियां, ये भगवान को लाइक करें।
और एक बात नहीं, मैं यही काम करता हूँ।
सोशल मीडिया पे धर्म का प्रचार घर घर तक कर सकते, जितने महाराज लोग नहीं कर सकते उतने आप लोग कर सकते। आपकी इतनी कैपेबिलिटी है।
और
हम लोगों में धर्म में एक और सबसे बड़ी समस्या है तिवारी जी, वो समस्या यह है कि हम लोग सोचते हैं कि धर्म का पालन और धर्म का प्रचार सिर्फ पंडा पुजारी संत महात्मा ही करेंगे, हमारी कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है।
हाँ
यही सबसे बड़ी मूर्खता है हमारे धर्म की।
हम लोग सोचते हैं ये कथावाचक ही धर्म का प्रचार करेंगे, हम सोचते हैं ये महात्मा लोग ही धर्म का प्रचार करेंगे, ये सही नहीं है। जितनी धर्म की ड्यूटी और जिम्मेदारी मेरी है, उतनी यहां पर बैठे हुए हर एक बच्चे की है, उतनी ही। हाँ, मेरे को ठाकुर जी ने यहां बैठा लाया तो इस माध्यम से मैं आपको ज़्यादा प्रचार कर सकता हूं। आपके पास में कम लोग होंगे, दस पंद्रह बीस लोग होंगे, आप उनमें जाके ये काम कर सकते हैं। ये सबको करना चाहिए, ये एक के काम करने से नहीं होगा। हम लोग यहाँ आ जाते हैं, फिर अपनी मठों के बारे में हम लोग सोचते हैं। हम तुम्हारे बारे में क्यों सोचें जब तुम हमारे बारे में नहीं सोचते हो? ये बहुत बड़ी समस्याएं हैं। हम लोग धर्म से जुड़े हुए लोगों को बहुत छोटा समझते हैं, निम्न स्तर का समझते हैं। सब में हम लोग देखते हैं ये रेपिस्ट होगा, आजकल महात्मा लोग रेपिस्ट होते हैं, हम सबको ही गंदी नजर से देखते हैं। हम लोगों को भी कहाँ कोई विश्वास करता है आजकल। तो आप लोगों तो अपने फ्रेंडों पे विश्वास करते हैं, आप कर सकते हैं। आपको यही मैं बात समझाना चाह रहा हूं, यहां पर जितने भी लोग बैठे हैं, कौन कौन इंटरनेट यूज करता है? नहीं, मैं कोई शिकायत नहीं कर रहा हूं आपको। जो जो इंटरनेट यूज करते हैं हाथ उठाइए, सब लोग उठाइए, जो जो करते हैं ऊपर करिए ना, शर्माना किस बात का, कौन सी मम्मी देख रही है? सर नीचे करके उठाइए, सब करते हैं कि नहीं यूज? तो अभी तो नीचे कर रखा था हाथ, पापी, नीचे करो। अब ये सारे लोग फेसबुक यूज करते हैं, ये सारे लोग इंटरनेट यूज करते हैं। बजाय गंदी चीजों को लाइक करने के, आप ईमानदारी से धर्म का प्रचार कर सकते हैं। अच्छी चीज लाइक करें, अच्छी चीज शेयर करें। मे भी आपकी एक अच्छी चीज से कोई अच्छा बन गया, उसका लाभ भी आपको मिलेगा। ये सारी चीजें आप कर सकते हैं।
एक बात और बताना चाहूँगा कि यहाँ उन्नीस सौ सैंतालीस में नाइनटीन फोर्टी सेवन में चौदह क्रिश्चियन थे, आज छः करोड़ क्रिश्चियन हैं।
वो सब हिंदू ही थे, वो जो छह करोड़ हैं वो हिंदू ही है।
हाँ।
और हिंदू धर्म ही एक ऐसा है, पैसा दो धर्म बदलवाओ, ये सिर्फ पैसे पे बिक जाता। और ये धिक्कार वाली बात है, नफरत वाली बात है। मैं ये नहीं कहता कि क्रिश्चियन धर्म बुरा है, कभी नहीं कहता मैं कि कोई धर्म बुरा है। मेरी नजर में सभी धर्म अच्छे हैं, पर अपने धर्म को छोड़कर अगर कोई दूसरे धर्म में जाता है तो वो सबसे गिरा हुआ इंसान है। वो किसी भी धर्म का पालन नहीं कर सकता। अपने बाप को छोड़ के बोले ये धर्म का बाप है, ये कोई अच्छी बात है? अपने पति को छोड़ के कहते ये हमारे धर्म का पति है दूसरा, ये चलेगा क्या? समाज स्वीकार करेगा? बोलिए। हमारे यहां अगर कोई कन्या कहे कि ये तो असली पति है लेकिन एक धर्म का पति है मेरा, वो मुझे तो वो पसंद आ गया, काम चलेगा? पति पति है, उसमें कोई ऑप्शन नहीं है। सेकंड पति नहीं चाहिए। जैसे सेकंड पति नहीं चलेगा, जैसे सेकंड बाप नहीं चलेगा, वैसे सेकंड रिलीजन भी नहीं चलेगा। वही है तुम्हारा जो है, जिसमें तुमने जन्म लिया है वही तुम्हारा। बदलने वाला और बदलवाने वाला दोनों ही पापी है।
दोनों ही पापी। कोई मुझसे कहे कि आप धर्म बदल लो, हम आपको दुनिया भर की सारी संपत्ति दे देंगे, मैं कह दूंगा सौ बार मरना स्वीकार है भूखा, लेकिन एक बार भी धर्म बदलना स्वीकार नहीं। और आज अगर मैं बदलना चाहूं अपना धर्म तो मुझे मालूम है कि ये लोग मुझे कितना पैसा दे सकते हैं। बदल लूं? बोले सच्ची बोलो, बदलूं? क्यों? तुम्हारे तो मैं वैसे भी काम करनी हूं, तुम तो मेरी वैसे ही कोई बात मानने वाले नहीं हो, उनके काम आ जाऊंगा। वो लोग उनको वहां चला गया ना तो वो तो कसम से रातों रात पता नहीं क्या बना देंगे मुझे। जाऊं क्या? मैं नहीं, आप हाँ। तो जितने भी बच्चे बैठे हैं इतना ही बात समझ लीजिए, अपना ही धर्म सर्वोपरि है, बाकी का सब झूठा है, व्यर्थ है, निरर्थक है। जैसे अपना बाप सम्मानीय है, माँ सम्मानीय है, पति सम्मानीय है, पत्नी सम्मानीय है, वैसे ही अपना धर्म भी सम्मानीय है। अपने धर्म में जियो, अपने धर्म में मरो। बोलेंगे राधे राधे। आप खड़े हो जाइए, आप जिन्होंने चश्मा पहना हुआ है,
गुरुजी राधे राधे।
राधे राधे।
गुरुजी आज के आपने क्लास का जो how to live a life, यानी ज़िंदगी को कैसे जिया जाए, तो मैं एक जीवन के बारे में क्वेश्चन जानना चाहता हूँ। वैसे बेसिकली तो मैं जॉब करता हूँ, पर जीवन से मुझे बहुत डर बहुत लगता है कि जैसे कहीं जॉब नहीं चली जाए, मतलब इस डर को कैसे भगाया जाए और ज़िंदगी को कैसे आनंदमय जिया जाए।
अपने कर्म में ईमानदारी ले आओ। अगर आप अपने काम में ईमानदारी ले आएंगे, जॉब कब जाएगी? तो दो नंबर का काम करोगे। जॉब कब जाएगी? जब रिश्वत लोगे। रिश्वत जब तक लेते रहे ठीक है, जिस दिन पकड़े गए उस दिन जॉब चली जाएगी। जब आप अपने जीवन में ईमानदारी, ईमानदारी में एक अच्छी बात है, पता है, कभी डर नहीं रहता। बेईमानी में पैसा भी होता है, मकान भी होता है, दुकान भी, ऐशो आराम भी होता है, लेकिन एक टेंशन रहती है, जिस दिन पकड़े गए उस दिन क्या होगा। आज हर व्यक्ति डर डर के जी रहा है। क्यों? क्योंकि हर व्यक्ति के अंदर कोई ना कोई बेईमानी जरूर बैठी है, और जिसके अंदर बेईमानी नहीं है वो कभी डर नहीं सकता। बताइए, ईमानदार कभी डरेगा? बेईमान पैसे से बलवान होता है और ईमानदार इंटरनली स्ट्रांग होता है। अगर आप चाहते हैं कि डरना नहीं है तो अपने जीवन में ईमानदारी रखें, भगवान का भजन करें, किसी का बुरा नहीं करें, आपको कभी डरने की जरूरत नहीं। आप जहां चले जाओगे लोग आपको लाइक करेंगे और कहेंगे ऐसा ईमानदार व्यक्ति हमें चाहिए, हमारे काम में चाहिए।
माइक दे दीजिए। ठीक है, आप खड़े हो जाइए। हाँ,
हरे कृष्णा गुरुजी, मेरा नाम तरुण नामदेव है और मैं सत्रह साल का हूँ सर।
राधे राधे।
और मेरा प्रश्न ये है कि सर जैसे हरियाणा में अभी करा था कि भागवत ग्रंथ को स्कूल में पढ़ाया जाए थोड़ा बहुत, तो लोगों ने उसका विरोध क्यों करते हैं? और हम देखते हैं कि सर जैसे पाकिस्तान में जाते हैं हम तो उनका नेशनल रिलीजन मुसलमान है, तो अपने इंडिया में क्यों नहीं सर? और एक और प्रश्न है सर मेरा कि जैसे सर हैदराबाद में सर एक लीडर है सर, उनका नाम नहीं लेना चाहूँगा मैं सर, वो अपने गौ माता के बारे में बहुत गलत गलत शब्द बोलते हैं कि आप उनको सेवन करके देखिए वो गोश्त से भी अच्छा लगता है। तो सर इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे सर? और अपने हिंदू धर्म के बारे में आप गीता में स्कूल में पढ़ाया जाए उसके लिए आप क्या करना चाहेंगे?
यहाँ पर यहाँ पर हमारे मंत्री जी की घर से बैठी हैं, ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा, सिर्फ इतना कहूंगा, अगर इस देश का नेता एक अच्छा और नेक इंसान बन जाए तो इस भारत को विश्वगुरु बनने से कोई नहीं रोक सकता। हम सब पाकिस्तान में इस चीज की कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो तो कहते हैं जो बनेंगे हम ही बनेंगे। हमारे यहां ये प्रॉब्लम रहती है कि वोट नहीं मिलेंगे, लेकिन मैं देखता हूं मध्य प्रदेश सरकार ऐसा नहीं है सोचती। हरियाणा की सरकार जो बनी है उन्होंने एक बहुत अच्छा काम किया कि गौ हत्या करने वालों को दस साल की सजा मिलेगी। महाराष्ट्र सरकार ने भी एक बहुत अच्छा कानून बनाया, लेकिन ये चीजें प्रादेशिक स्तर पे होने की बजाय राष्ट्रीय लेवल पर होनी चाहिए और राष्ट्र में एक ऐसा कानून बनना चाहिए कि गौ हत्या नहीं होगी और गीता हर जगह पढ़ाई जाएगी। नहीं, मैं क्यों नहीं हम लोग गीता पढ़ा सकते? गीता कोई रिलीजन से संबंध नहीं रखती। उनके मदरसों में कुरान पढ़ाया जाता है, इंग्लिश मीडियम स्कूलों में बाइबल पढ़ाया जाता है, तो फिर भारत में गीता क्यों नहीं पढ़ाई जा सकती? ये क्या अपराध है? और अगर गीता नहीं पढ़ाई जा सकती तो अदालतों में गीता की सौगंध भी नहीं खाई जा सकती, उसे भी रोक देना चाहिए। ये वो चंद लोग हैं जो वोट के टुकड़े की खातिर हमारे भविष्य का, हमारे फ्यूचर को बर्बाद कर रहे हैं। ये वो चंद लोग हैं। और मैं यकीन के साथ कहता हूं, अगर ये और दस पांच साल नहीं सुधरे तो गारंटी से कहता हूं पंद्रह बीस साल बाद आपको कोई हिंदू शासक इस देश में शासन करता हुआ नजर नहीं आएगा।
I am not against Muslim religion, I am not against. हमारे यहां यह कहा जाता है कि सबको अपने अपने धर्म का पालन करना चाहिए, लेकिन यह तो नहीं कि हमारे धर्म को कोई, अब वो कहता है गऊ का मांस खा के देखिए अच्छा लगता है, अपनी मां का मांस खा के देख शायद उससे भी ज्यादा अच्छा लगे। और ऐसे लोग तो अपने बेटे का भी मांस खा लेंगे, उस बेटे का मांस तो और भी अच्छा है। ये मतलब नहीं है कि तुम क्या खाना पसंद करते हो, ये मतलब यह है कि अगर तुम किसी को हट करके जिंदा रहते हो, न तुम्हारा खुदा, न तुम्हारा गॉड, न तुम्हारा परमात्मा तुमसे कभी प्रसन्न नहीं हो सकता। और जो ऐसे लोग होते नहीं, धर्म को जानते नहीं एक्चुअली, वो लोग नहीं जानते, उन्हें सिर्फ अपने, चाहे वो कोई भी लीडर हो, कोई और संप्रदाय का भी लीडर हो, वो तो सिर्फ अपनी वोट के चक्कर में बोलता है। भाषण देने में क्या है, माइक में कोई भी भाषण दे दो।
सर एक और था सर प्रश्न मेरा कि सर आप इतनी बड़ी उपाधि पे हो सर, तो आप नरेंद्र मोदी जी से कुछ परामर्श करके कुछ एक लो बना ही दीजिए जिससे कि स्कूल में गीता का थोड़ा अध्ययन हो सके।
मैं कितनी बड़ी उपाधि पे हूं मैं
हाँ सर, आप यानी सर यानी सर आप किसी से भी परामर्श कर सकते हैं, जैसे सर हम तो नहीं मिल सकते नरेंद्र मोदी जी से, पर आप तो उनसे वार्तालाप कर सकते हो सर।
मैं
Yes sir.
अच्छा शुक्र है यार तूने सम्मान बढ़ा दिया मेरा, हैं? मतलब मुझे कोई पहला ऐसा व्यक्ति मिला जिसे लगता है कि मैं नरेंद्र मोदी जी से बात कर सकता हूं। I am so proud of you यार, सीरियसली मैं तो बहुत महान बन गया आज। ऐसा नहीं है, मैं कोई बड़ा बड़ा नहीं हूं, मैं आपकी लेवल में बस यहीं बैठा हूं, आपकी लाइन में ही। मेरी कोई पहुंच नहीं है कि मैं नरेंद्र मोदी जी से बात करूं। हाँ, मुझे जो भी बी जे पी के लीडर मिलते हैं, उस दिन जोशी जी आए थे, उनसे भी मैंने कहा, एक दिन सांसद महोदय आए थे, उनको भी मैंने कहा, और जहां जहां मैं जाता हूं, ये और ये इतना तो है कि उस क्षेत्र के लोग आते हैं आते हैं तो मैं अपना मैसेज उनको दे देता हूं। अब वो पहुंचाते हैं कि नहीं, ये उनकी जिम्मेदारी है, पर मैं अपना काम ईमानदारी से करता हूं। मेरे को ये मैसेज देने, एक जमुना के लिए अभी आंदोलन हम लोगों ने किया था, आप लोगों ने सोशल साइट पे देखा होगा। दूसरा, वो उन्होंने अच्छा काम किया, उन्होंने एक कमेटी बना दी गंगा की तर्ज पे जमुना के लिए। अब एक और कष्ट है हमारे धर्म में, वो है गौ हत्या, और चिंता वाली कोई बात है ही नहीं। भगवान ने चाहा तो इस साल या नेक्स्ट ईयर केंद्र में यह कानून बन के ही रहेगा कि गौ हत्या नहीं होगी।
सबसे बड़ी समस्या यह है ना कि जब हम जैसा कोई व्यक्ति जाए तो आप अपने घरों में पढ़ने लग जाते हो, फिर हमारा साथ नहीं देते हो, यहाँ माइक पकड़ के हमें आगे बढ़ा देते हो, डंडे खाने के लिए हम आगे रहते। फिर भाई जब ऐसी चीज के लिए हम आपको कॉल करें तो आपको हमारे साथ दिल्ली में रहना चाहिए फिर हमेशा। धर्म के लिए तो दो चार दिन कुर्बान करना पड़ेगा, ऐसे थोड़ी बैठे बैठे ही हो जाएगा काम। राधे राधे। अब उधर से माइक ले आइए, लड़के लोग थोड़ा सा हाथ नीचे कर लीजिए। देखिए हमारी बहन बेटियां कितने आराम से रिलैक्स होकर बैठी हैं। अब इनके क्वेश्चन की बारी है, सब हाथ नीचे कर ले, आप खड़े हो जाओ बस। यो
राधे राधे। मैं मैं गोलू,
जी, उम्र और बता दीजिए गोलू जी।
मैं चौदह साल का हूँ।
जी,
मैं आ, मैं आपसे यह प्रश्न करना चाह रहा हूँ कि आजकल है ना, हमारी जो भारतीय संस्कृति है यह हम हम स्कूल हमारे स्कूल में पढ़ाई नहीं जाती, लेकिन है ना, अगर हम इन इस संस्कृति को लाना चाहें तो हम कैसे ला सकते हैं?
यहाँ पर शिक्षा मिनिस्टर जी के घर से विराजमान है, उनको कहो कि हम भारतीय शिक्षा और भारतीय संस्कृति पढ़ना चाहते। बोलिए इनको, जोर से बोलिए। आप बोल दीजिए, वो सुन रही हैं। बोलिए, बोलो तो बोलो, हम पढ़ना चाहते हैं भारतीय संस्कृति।
हम सब भारतीय संस्कृति पढ़ना चाहते हैं और
कौन कौन इसका समर्थन कर रहा है?
जय
कौन कौन इसका समर्थन कर रहा है इस बच्चे का? ये देखिए, यहां पर टीचर महोदय भी हैं, यहां पर स्कूल कॉलेज चलाने वाले भी हैं, यहां पर शिक्षा मंत्री के घर से भी हैं। मैसेज सरकार तक जाएगा ही जाएगा।
जय
ये सब बच्चे भारतीय परंपरा को पढ़ना चाहते हैं, ये किसी पे फोर्स नहीं किया जा रहा है, ये अपनी मर्जी से कह रहे हैं।
जय।
धन्यवाद, आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन किया। और मध्य प्रदेश सरकार ने एक बहुत अच्छा काम किया था, सूर्य नमस्कार प्रारंभ किया है, किया है ना? तो एक बार जोरदार ताली बजाइए। मैं एक बात और कहता हूं, जो भी ऐसे कार्य करने वालों में अड़ंगा डालते हों, ऐसे लोगों के, ऐसे नेताओं के घरों पर आप बच्चों को जाके ईंट पत्थर तो मत फेंकना, ईंट पत्थर मत फेंकना, ऐसे लोगों के दरवाजे पर जाकर कहना कि हम लोग हिंदुस्तान में रहते हैं और हमें हमारी सभ्यता चाहिए, अगर नहीं दोगे तो तुम्हें नेता बनने का अधिकार नहीं। अभी क्या है, वो कुछ भी बोल के चले जाते हैं, अभी रिएक्शन नहीं होता। रिएक्शन होना चाहिए, बिल्कुल रिएक्शन होना चाहिए और जबरदस्त रिएक्शन होना चाहिए। अगर गीता पढ़ाने की कोई बात करता है और अगर कोई मना करता है, ऐसे घरों पर जाकर थोड़ा सा बुलंद आवाज में जवाब देना चाहिए, I want to learn Gita. धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
अब आप में से कन्याओं में से कौन कौन क्वेश्चन करना चाहता है? हम्म, आप खड़े हो जाइए, कम शब्दों में ही बोले।
राधे राधे।
राधे राधे।
गुरुजी, मैं आपको रेगुलरली सुनती हूँ एंड I want कि मेरे जो बाकी फ्रेंड्स हैं वो भी आपको सुने, बट जब उन्हें कहती हूँ तो जैसे कि तू ही जा तू ही जा, सो, ऐसा कुछ कि उन्हें इंटरेस्ट आए to learn all this.
नहीं, वो उनको इंटरेस्ट तब आएगा ना कि जब वो थोड़ा सा इंटरेस्ट लेंगी, क्योंकि कहावत है nothing is interesting if you are not interested. और उनको इंटरेस्ट तब आएगा जब वो यहाँ एक बार आ जाएं, यहाँ एक बार आ जाएं और हमारे दो चार दस मिनट बैठें तो मे बी कि वो आपकी तरह एंजॉय करने लग जाएं। लेकिन जब तक आएंगे ही नहीं तब तक हम उनके लिए क्या कर सकते हैं? ठीक है ना? कोशिश करिए उनको लाने की। बोले चलो हम आपकी फ्रेंडशिप के खातिर कभी मूवी थिएटर वगैरह चलते तो हमारी खातिर एक बार कथा पंडाल चलो, अच्छा नहीं लगे तो उठ के चले आना। और मैं भी मैं प्रॉमिस करता हूं एक बार आने के बाद जाना मुश्किल है फिर उनका। ये तो मानते हो है?
Thank you.
Mic दे दीजिए। और कौन था यहीं? आप खड़े हो जाओ पीछे।
राधे राधे गुरुजी।
राधे राधे।
अ, सबसे पहले मैं अपने गुरु को धन्यवाद देना चाहती हूँ। अ, मेरे जो गुरु के सदगुरु है, मैंने उनकी दीक्षा लेके रखी रखी हुई है और मेरे जो गुरु के सदगुरु है वही मेरा कल्प वृक्ष है। तो मैंने उनसे मैं उनसे हर छोटी बड़ी बातें बोलती, मुझे जो भी चाहिए मुझे जो भी चाहिए होता है, जो भी बोलना होता है, मैं सब उनसे बोल देती हूँ। तो मैं रोज़ ये प्रे करती थी कि ठाकुर जी की कथा देवास में हो, क्योंकि मैं आपकी टीवी पे रेगुलरली सुनती हूँ कथा, रोज़ सुनती हूँ। जो आस्था पे पंद्रह मिनट का भी आता है वो भी मुझे बहुत इंस्पिरेटिंग लगता है। तो मैं रोज़, तो मुझे ये लगता था कि पता नहीं देवास इतनी छोटी सिटी है तो ठाकुर जी तो वो तो तो पता नहीं ठाकुर जी आएंगे या नहीं आएंगे।
वो तो है छोटे से
तो मैं अपने गुरु से रोज़ मतलब प्रार्थना करते टाइम बोलती थी कि एक बार हो जाए कथा, और वो हो गई। तो इसलिए मैं बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ और मैं आपका भी बहुत इंस्पायर हुई हूँ मैं आपके वर्ड से, तो मैं इसलिए आपका भी बहुत बड़ा धन्यवाद देती हूँ मैं आपको।
जी।
गुरु जी मेरा क्वेश्चन ये है कि
अब तक क्या था ये है? मैंने कहा कम शब्दों में बोलो, बड़ा लंबा। हाँ चलो जल्दी खत्म करो।
आ, मेरा क्वेश्चन ये है कि जब भी हम हमारा इतना विश्वास होता है, भगवान पे भी होता है, गुरु पे भी होता है, बट फिर भी एंड मोमेंट आने पे हम ऐसे नर्वस क्यों हो जाते हैं, एकदम नेगेटिव फीलिंग्स भी आ जाती हैं, ऐसा क्यों होता है?
देखिए ये होता है लैक प्रैक्टिस। आप और हम भजन भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन पूर्णतः हमारा जो समर्पण है, डिवोशन है, वो नहीं है। मैं हमेशा कहता हूं, first you devote yourself, then you see he will help you, he will come to you. Who? Only your God.
But there is so many problems and problem is that, must problem is that कि हम लोगों को पूर्ण विश्वास नहीं है, और जब तक विश्वास नहीं होता है तो कोई भी चीज इफेक्टिव नहीं होती है। आप गुरु मंत्र पे विश्वास कीजिए, आप अपने भगवान पे विश्वास कीजिए और इतना सोच के रखिए। अब नरसी का विश्वास देखिए, जेब में फूटी कौड़ी नहीं है और भात भरने चला गया, भरा गया कि नहीं? अब ये मान लो कि वो भगवान के परम भक्त थे, हम उतने नहीं हैं, लेकिन ये भी सच है कि वो भी एक साधारण से परम भक्त बने, विश्वास नहीं उन्हें परम भक्त बनाया। जब आप विश्वास कर लेंगे तो आपको भी नरसी बनने में, मीरा बनने में ज्यादा देर नहीं लगेगी, आप भी वो बन सकते हैं। विश्वास करिए, विश्वास के साथ बढ़ते रहिए और प्रैक्टिस एवरीडे करिए, ठीक है? राधे Radhe.
Thank you Guru Radhe.
और हम्म आप खड़ी हो जाइए।
गुरुजी राधे राधे। मेरा नाम खुशबू मालवीय है, मेरी उम्र तेरह साल है।
राधे राधे
मैं ये क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि कृष्ण जी कहते हैं कि जब जब आ, किसी भी युग में आ, कंस मामा जैसा राक्षस पैदा होएगा, जब जब मैं अवतरित होऊंगा, तो ज, अब इतने सारे राक्षस पैदा हो चुके तो अब क्यों नहीं अवतरित होते?
जी। हम्म आपकी नजर में राक्षस कौन है? जवाब दीजिए, दो चार राक्षसों का नाम बताइए मुझे, जल्दी बताओ बेटा। इतने सारे बोल दिया, यहां बैठे हुए सब राक्षस थोड़ी हैं। बोलो कौन कौन राक्षस है तुम्हारी नजर में?
जो भक्ति के मार्ग में बीच में आते हैं वही तो राक्षस है।
वाह, wonderful answer, wonderful answer. Seriously आपकी उम्र से ज्यादा समझदारी वाला ये आंसर है।
Thank
लेकिन मैं आपको बता दूं, अभी ये राक्षस उस लेवल के नहीं है। सीरियसली ये जो राक्षस हैं ये तो टटपूंजी हैं, तेज हवा चलने पे उड़ जाते हैं। भगवान को आने के लिए स्ट्रांग राक्षस चाहिए, कंस जैसा, रावण जैसा, दंतवक्र जैसा, हिरण्याक्ष जैसा, ऐसे राक्षस हैं ये।
नहीं।
ये तो बुखार से मर जाते हैं। ये सीरियस है, नहीं बोलिए गलत कह रहा हूं। जो बुखार से मर जाए उसे भगवान, हमारे यहां कहते हैं जो व्यक्ति मच्छर खाने से मर जाए उसके लिए परमाणु बम छोड़ने की जरूरत है। तो ये तो मच्छर से मलेरिया, मलेरिया से बीमार, बीमारी से खत्म, तो इनके लिए भगवान को आने की जरूरत नहीं। यहां पर तो भक्तों की जिम्मेदारी ज्यादा है कि वो पूर्णतः उनसे लड़ते हुए, यहां कई बार होता है कि बाप की जिम्मेदारी बेटा निभाता है, निभाता है ना?
हाँ।
जैसे पिताजी दुकान पे नहीं गए, पिताजी बाहर गए किसी काम से, तो उस समय बेटा वो दुकान ओपन करता है। तो बेटे की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि अपने पिता का काम करे, तो हम उसके बेटे हैं ना। तो जब कोई दुष्ट हमारे सामने खड़ा हो तो हमें आंसरिंग करके, हमें उसे जवाब देके उसकी बोलती बंद करनी चाहिए। अगर हम इसमें लायक नहीं है तो हमें चुपचाप अपनी लगन में लगे रहना चाहिए, ये जानते हुए कि वो बुरा है, बुरा ही सोचेगा, बुरा ही करेगा, अच्छा ही उसकी समझ में आने वाली नहीं है।
नहीं।
तो हमें सिर्फ अच्छे करते रहना चाहिए, उसको इग्नोर कर देना चाहिए। He is not strong, वो इतना स्ट्रांग नहीं कि उसके लिए भगवान को आना पड़े। ठीक है, धन्यवाद।
Thank you.
Thank you नहीं, धन्यवाद। <laughs> हाँ, खड़े हुए।
गुरुजी राधे राधे। मेरा नाम पूजा अग्रवाल है और मेरी उम्र पंद्रह वर्ष है। मेरा क्वेश्चन यह है कि आप कहते हो कि जो पापी लोग होते हैं उनको कथा में नींद आ जाती है, तो जो माता पार्वती थी उन्होंने ऐसा क्या पाप किया था जो उनको कथा में नींद आ गई थी?
इसका भी आंसर मैं कथाओं में दे चुका हूं कई बार। पार्वती जी के पूर्व जन्म में वो सती थी, और सती जब वो कथा सुनने गई बाबा के साथ में तो उनसे अपराध हुआ था। उन्होंने कथा मन से नहीं सुनी थी, फिर उन्हें डाउट हुआ भगवान पे, फिर भगवान की परीक्षा ली, फिर पति की बात नहीं मानी, तो कई अपराध सती से हुए थे जिसकी बदौलत माँ पार्वती कथा पूरी नहीं सुन सके। ठीक है, अंडरस्टैंड?
धन्यवाद।
अब थोड़ा पीछे चले जाओ, कोई कन्या कार्यकर्ता है, बैठ जाओ। हाँ जी बोलो बेटा।
लास्ट मंथ का इंसिडेंट है, अभी होली गई थी तो जब होली का दहन होता है तो मैं मम्मी के साथ देखने गई थी। तो दो तीन जगह पर चौराहे चौराहे पे, यहाँ से एक चौराहा है, दूसरा चौराहा यहाँ पर है, ठीक है। तो होली का दहन हो रहा था, इतना बड़ा पेड़, ठीक है, पूरा काट के उन्होंने होली का दहन में लगा दिया।
हम्म
तो अगर होलिका दहन में अपन ने वो पेड़ को कितना समय लगता है एक इतना बड़ा पेड़ बनने के लिए, around twenty to fifteen years, more than that, है ना।
हम्म
बट स्टिल फिर भी उन्होंने एक बार भी नहीं सोचा उससे पहले, और इतना बड़ा पेड़ ला के काट के उन्होंने सजा के रख दिया, इतना बड़ा डेकोरेशन किया और लगा दिया। हमारे घर अलकापुरी के साइड की बात है, दोनों जगह पे, ठीक है। पर अगर हम सोचें होलिका दहन के समय किसी ने वृक्षारोपण की आज तक नहीं सोची होगी, सोचिए नहीं, पर पेड़ काटने से पहले एक सेकंड में नहीं सोचा, नहीं हमको हमारा डेकोरेशन बड़ा सा दिखाना है तो काट के लगा दिया, ठीक है।
ठीक। हम्म नहीं
फिर ऐसी बातें होती है। उसके बाद
जी जी
फिर हम जाते हैं मंदिरों में, शिव जी के मंदिर में स्पेशली अभिषेक होता है, अभिषेक होता है, बड़े बड़े लोग आते हैं, खूब सारा दूध चढ़ाएंगे।
स्पेशली, हाँ जी, बहुत जी,
क्यों ज़्यादा दूध चढ़ाएंगे तो जल्दी से पूरी होएगी हमारी मनोकामना, है ना, ये होता है।
मनोकामना
तो फिर हमारे धर्म के ऊपर फिल्म बनती है तो वो बुरी लगती है। क्यों बुरी लगती है? सही बनाते बताते हैं ना वो। ओ एम जी में गलत बताया था, पी के में गलत बताया था, सही बताया था ना।
जी।
इतना बड़ा पेड़ काटने से पहले एक सेकंड नहीं सोचा। आपका क्या विचार है इस बारे में?
आपका नाम बताइए।
आ, Tosha Chaudhary. Tosha.
Age बताइए।
Twenty one.
भगवान के मंदिर में कैसे जाना चाहिए जानती हो?
कैसे जाना चाहिए मीन्स आप क्या क्या पूछ रहे हैं मुझसे, थोड़ा क्लियरली पूछे।
नहीं, मैंने जितना पूछा उतने का आंसर दे दो तो मान जाऊं।
मम्मी से तो यही सुना है, नहाकर सुबह नहाकर मंदिर में जाना है तो जाओ, अगर इच्छा नहीं है तो वो भी मत जाओ।
नहीं जाओ,
हाँ, ऐसा कुछ वो नहीं है।
ठीक है।
गुरुजी राधे राधे।
आपको तो माइक देने के लिए नहीं कहा था मैंने।
नहीं, एक मिनट लूंगा। ये मेरी सिस्टर है, मैं आपके पास इसको इसीलिए लाया था कि आपकी शरण में आके इसको कुछ अक्कल आए, तो ये आके यहाँ भी आपसे सवाल करने आ गई।
नहीं दूंगा, नहीं कोई बात नहीं, मैं इसको अभी आंसर दे देता हूं।
तो आपसे क्षमा चाहूंगा कि आपकी बिना अनुमति के मैंने माइक लिया।
It's okay. अब अब
आपका बहुत बड़ा फैन हूँ मैं, बहुत बड़ा शिष्य हूँ मैं, इसलिए इसको यहाँ लेके आया हूँ। ये कॉन्वेंट स्कूल से पढ़ी है।
अभी तभी तो question
That doesn't matter, मैं कौन से स्कूल से पढ़ी हूँ, that doesn't matter.
आ जाए। माइक दे दीजिए, अब मैं अपना काम करूं। आपने क्वेश्चन कर दिया, अब माइक अपने पास रखिए, रखिए अपने पास।
Yeah sure.
आप जानती हैं शिव जी पे दूध क्यों चढ़ाया जाता है?
नहीं, एक सेकेंड एक सेकेंड, नहीं जस्ट अ सेकेंड।
एक सेकंड नहीं, पहले बताओ, जानती हो कि नहीं?
मैं ये चाहती हूँ अगर होली का दहन करना है तो इतना बड़ा पेड़ मत लगाओ, शगुन का एक किलो लकड़ी रख दीजिए।
फिलहाल मैं मैं ये मैं जो पूछ रहा हूं क्वेश्चन तुमने जो किया है, अब मेरे क्वेश्चन का आंसर दे दो। आप जानती हो शिव जी पे दूध क्यों चढ़ाया जाता है?
नहीं नहीं पता, नहीं पता।
अभी उम्र क्या है तुम्हारी?
Twenty one.
Twenty one. जब तुम सेवेंटी वन की हो जाओगी और तुम बीमार हो जाओगी, तुम्हें हॉस्पिटल ले जाने की जरूरत पड़ेगी और तुम्हारे बच्चे कहें कि मम्मी पे चार लाख रुपए खर्च करने से क्या फ़ायदा मिलेगा, इससे तो बढ़िया है एक लाख रुपए में किसी का घर बनवा दें गरीब का, मम्मी को मर जाने दें, मम्मी को मर जाने दें। Then you feel okay?
But कुछ फर्क तो पड़ेगा ना अगर उनके ऊपर चार लाख रुपए लगाएंगे।
नहीं नहीं नहीं, then you feel okay या not?
No no will not,
Why? Because this is your personal matter.
it's not personal.
You don't know who is your Shiv. You don't know.
We know we know,
You don't know.
अरे we definitely no.
Then why I am going to doing to uh, Abhishek?
नहीं तो करो ना, पर दो किलो तीन किलो दूध का क्यों कर रहे हो?
मैं कह रहा हूं मेरी इच्छा है सौ किलो की, तुम कौन? मैं नहीं नहीं, आप लोग ये मत करिए। मैं ये ये तो अच्छा है ये, क्योंकि आज इसकी क्वेश्चन नहीं है, ये न जाने इस समाज में कितने ऐसे यंग बच्चे हो गए हैं।
It's not me, I am representing youth because everybody thinks so.
मैं उन्हीं की बात कर रहा हूं।
Yeah yeah
या I am doing also. Please try to understand what I say.
definitely.
Okay?
तो ये समाज की एक समस्या, सबसे बड़ी समस्या है। हम कुछ जानते भी नहीं है और किसी की मानते भी नहीं है। हमें नहीं पता शिव कौन है, हमें नहीं पता अभिषेक क्यों किया जाता है, हमें नहीं पता शिव कौन है, हमें नहीं पता अभिषेक क्यों किया जाता है। लेकिन एक गंदी फिल्म का एक गंदा एक्टर, जिसे मैं अपनी फिल्मों में अपने रूम में सजा के रखता हूं या रखती हूं, उसने जो कह दिया मेरे लिए वही परफेक्ट है। आप एक अंत मुझे जवाब दीजिए, सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नमः। This is what is the meaning of this shloka?
I don't know, पता नहीं।
पहले इसका पता कर लो, फिर अपने आप पता चल जाएगा कि शिव जी पे दूध क्यों चढ़ाना चाहिए।
बट किसी गरीब को नहीं देना चाहिए, अगर वो वहाँ बैठा है तो चढ़ाते रहो, शिव जी को चढ़ाओ, उनको मत दो।
नहीं नहीं, गरीब शिव शिव जी शिव जी पे दो सौ किलो चढ़ाओ तो चार सौ किलो गरीबों में बांटो, कोई टेंशन नहीं। गरीबों का एक अलग मैटर है, शिव जी का एक अलग मैटर है। मैं शिव जी पे अभिषेक करूं न करूं, this is my thinking. लेकिन मैं गरीबों को दूं, ये तो भगवान भी कहते हैं, ये तो शिव जी भी कहते हैं कि सबको दो, गरीबों को दो, हेल्प करो, सबकी मदद करो, ये भी धर्म है। लेकिन शिव जी का काट के धर्म करो या मम्मी पापा को खाना नहीं खिलाओ गरीबों में बांट दो, ये थोड़ी होता है। मम्मी पापा को भी खिलाओ और गरीबों में भी बांटो, यही ना धर्म है। अपने घर के बड़ों का सम्मान पहले करोगे कि घर के बाहर निकाल के पहले गरीबों में बांटोगे?
मतलब इतना बड़ा भगवान भूखा है दूध का, वो अपने दूध को हुएगा। अरे भगवान तो सबको देता है यार।
इसका इसका मत must you think what you say, control your language.
I know,
I am not यार,
I am not telling you, I am not telling you.
please control your language, okay? This is not your school, this is not your college, this is not your home, this is a katha pandal.
Okay okay,
तो आपको पता होना चाहिए कि वहां हमें कैसे बोलना है, समझ लीजिए।
yes yes,
दूसरी बात मैं ये कह रहा हूं कि शिव जी पे अभिषेक क्यों करें? ऑब्वियसली शिव हमें ही सब कुछ देते हैं, ऑब्वियसली उन्हें तुम्हारी किसी चीज की जरूरत नहीं है। He is a god, he gives you everything what you need. But माँ बाप बहुत कुछ कमाते हैं, अपने बच्चों को दे जाते हैं, बच्चों की क्या जिम्मेदारी है कि माँ बाप को पूछे ही नहीं, माँ बाप को नहीं पूछे कि तुम्हें कुछ चाहिए कि नहीं, या माँ बाप को भोजन नहीं कराएं, या माँ बाप के लिए वस्त्र नहीं लाएं, या माँ बाप के लिए कुछ नहीं लाएं। ये बच्चों की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, है कि नहीं है?
है है बिल्कुल है।
तो हम कौन है शिव जी के
भक्त हैं उनके, बच्चे बच्चे हैं,
भक्त नहीं, बच्चे ही में है ना। तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं कि हम उनके मंदिर में जाएं, हम उनका अभिषेक करें, हम उनको दुग्ध चढ़ाएं, हम उनको माला पहनाएं, ये हमारी ड्यूटी नहीं है।
बिल्कुल है।
I am complete my duty, he complete his duty. वो हमें देता है, उसकी ड्यूटी कंप्लीट है, लेकिन उसके करोड़ों में से दो लाख एक हजार एक रुपया उनके चरणों में पवित्र हम चढ़ा के उस धन को, उस माया को, उस जीवन को हम पवित्र करते हैं। इसलिए हम वहां जाकर चढ़ाते हैं। इसलिए नहीं कि शिव जी को आवश्यकता है, इसलिए चढ़ाते हैं कि मुझे आवश्यकता है, मैं उनके चरणों में जो चढ़ाऊंगा वो पवित्र हो जाएगा। आप गंगा जी क्यों जाते हो नहाने? हम लोग और आप गंगा जी क्यों जाते हैं? क्या गंगा जी को जरूरत है कि हम जाएं और नहाएं? नहीं, गंगा जी में हम इसलिए जाते हैं कि हम जाते हैं तो हमारे पाप कट जाते हैं। वैसे ही भगवान को हमारे पैसे की, वस्त्र की, दूध की, मिठाई की, फूल की, अगरबत्ती की, दीपक की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन हम ये सब इसलिए अर्पित करते हैं क्योंकि उनको अर्पण करने से हमारे पास जो भी पाप की कमाई भी है उसमें भी कहीं धर्म जागृत हो जाता है, हमारे पाप नष्ट हो जाते हैं। हम इसलिए जाके पवित्र करते हैं। उन्हें जरूरत नहीं है, हमें जरूरत है, इसलिए हम करते हैं। तो अब बताइए, अभिषेक करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? Now agree?
I agree.
Radhe Radhe बोलो,
राधे राधे, राधे राधे।
जोर से बोलो। ठीक है, विराज जाओ। और आगे से कोशिश करना शिव जी पे आप भी अभिषेक करना। जब आप करेंगी तो कहीं ना कहीं भगवान शिव आप पे कृपा करेंगे और फिर आप शिव जी के बगैर नहीं रह सकेंगे, ये भी हम आपको वादा कर रहे हैं। ठीक है, बैठ जाओ, विराज जाओ, यहीं विराज जाओ, नहीं पीछे मत जाओ। और किसी को क्वेश्चन करना है आगे आ जाओ बेटा। कहाँ है, किसको करना है? पीछे, हाँ पीछे दे दो माइक, आप खड़े हो जाओ बेटा। चलो एक एक करके दोनों पूछ लीजिए, आप बैठ जाओ पीछे।
राधे राधे।
जी राधे राधे।
मेरा नाम भावना शर्मा है और मेरी एज पंद्रह वर्ष है। मेरा एक क्वेश्चन है आपसे कि हमारी वैष्णो देवी पे जो हमला हुआ है आतंकियों के द्वारा, तो उस हमलों को रोकने के लिए हमारी सरकार को ऐसा कौन सा कदम उठाना चाहिए जो हमला रुक जाए?
किस पे किस पे हमला हुआ है?
वैष्णो देवी के को, को, कठुआ।
अच्छा, कटू कटरा में। देखिए ये काम हमारा और आपका नहीं है, ये काम सरकार का है और मैं भी सरकार उससे बेटर काम कर रही है। वहाँ की जो सरकार है और वहाँ की जो सबसे बड़ी फोर्स है, फोर्स के ऊपर हम लोग डाउट नहीं कर सकते, वो अपना काम कर रहे हैं। ठीक है, माइक उनको दे दो दूसरे जो वहाँ बैठे थे।
राधे राधे, मेरा नाम सुरभि अग्रवाल है और मेरी उम्र बाईस वर्ष है। मेरा प्रश्न है कि सका सिर्फ सकारात्मक सोच जीवन में किस हद तक सकारात्मकता और सफलता ला सकती है? कर्म तो हम करते हैं, पर सकारात्मक सोच।
अगर आप नेगेटिव सोचते हो तो आप डिप्रेशन में चले जाते हो, और अगर आप सकारात्मक सकारात्मक सोचते हो तो आपके और सफलता के बीच में ज़्यादा दूरी नहीं है। चींटी बीस बार गिरती है पहाड़ पे से, लेकिन उसकी सकारात्मक सोच ही है जो इक्कीसवीं बार उसे पहाड़ पर चढ़ने के लिए तैयार कर देती है। सोच को गिरने मत दो, सोच को उठा के रखो। जब सोच को उठा के रखोगे तो perfectly you complete your mission.
पर ये ह्यूमन टेंडेंसी होती है गुरुजी की हमें कहीं ना कहीं नकारात्मकता आ ही जाती है।
उस समय ही तुम्हारे गुरु और तुम्हारे मंत्र और तुम्हारे सत्कर्म उस समय तुम्हारा सपोर्ट करते हैं, और जब वो सपोर्ट करते हैं तो फिर वो बहुत जल्दी खत्म भी हो जाती है।
जी
ठीक है, बिराज जाइए, दे दीजिए माइक।
धन्यवाद।
और पीछे उनको दे दो जाके, वो वो एकदम सबसे पीछे खड़ी हैं, जल्दी तेज।
ठाकुर जी आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि प्रणाम।
राधे राधे।
राधे राधे। ठाकुर जी मैं आपकी कथा पिछले आठ सालों से सुन रही हूँ और मैं आपका हमेशा दर्शन करना चाहती थी, पर कभी मौका नहीं मिला कि आपके दर्शन करने का, पर आज मुझे यहाँ पर दर्शन मिला है। मेरा क्वेश्चन ये है कि मैं आपसे गुरु दीक्षा लेना चाहती हूँ, क्या मुझे गुरु दीक्षा मिल पाएगी आपसे?
<laughs> पता नहीं कल या परसों में दीक्षा देंगे, आप आ जाइएगा। ठीक है, दे दीजिए माइक।
धन्यवाद गुरु जी।
आप यहाँ और कोई क्वेश्चन? आप खड़ी हो जाइए, आगे आ जाओ। ये पीछे, हाँ आप खड़ी हो जाइए, वहां जो हाथ खड़ा किया हुआ है आप, हाँ
राधे राधे गुरुजी, आपके चरणों में मेरा प्रणाम।
जी,
गुरुजी मेरा सवाल ये है कि हमारे जो माँ बाप हैं वो हमें गुरु बताते हैं और जो हमारे गुरु हैं वो हमें भगवान बताते हैं, तो हम किसको ज़्यादा सपोर्ट करेंगे कि माँ बाप को कि गुरु को?
राधे राधे।
क्योंकि बचपन में तो हमें पता नहीं है ना कि गुरु कौन है हमारे, क्योंकि वो तो माँ बाप ही बताते हैं ना।
नहीं नहीं, गुरु का विषय ऐसा है कि जब हमें खुद को स्वभाव से भाव प्रकट हो कि हमें ये गुरु की वाणी हमें अपने भगवान की तरफ लेकर जा रही है, तो हम डिसाइड करते हमें किन से दीक्षा लेनी और कौन हमें भगवान तक पहुंचा सकते हैं। तो हमें उनके भाव, गुरु किसी के जबरदस्ती थोपने से गुरु नहीं होते। गुरु स्वतः ही भावनात्मक पहलू है, जिसको मेरी आत्मा स्वीकार करे वो मेरा गुरु है, और जब आत्मा स्वीकार कर ले तो फिर दुनिया के बारे में नहीं सोचना है। ठीक है,
और गुरुजी एक सवाल और है कि हमारी सांस्कृतिक मर्यादा है वो तो बिल्कुल भी रही नहीं है, ये देवास है,
अभी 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 बोलेंगे हम इस मैटर पे फिर।
हाँ ये तो छोटी ही है सिटी, आप तो बड़ी बड़ी जगह जाते हैं, लेकिन हाँ देखा है, आए भी थे, लेकिन है ना यहाँ तो मर्यादा है लेकिन बाहर तो बिल्कुल भी नहीं, और ख़ासकर महिलाएं और लड़कियां की तो बिल्कुल भी नहीं।
हाँ आगे देवास में क्या, मैं इंदौर में भी आता हूँ।
दे दीजिए माइक। मैं कोशिश करूंगा कि मर्यादाएं कम से कम देवास में तो बनी रहें।
प्रणाम, राधे राधे।
राधे राधे।
गुरुजी मेरा सवाल ये है कि देखिए देश में इतने सारे मतलब शराब है, ये है, वो है, इतना सारा नशा है, तो इसको सरकार बंद क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि आप भी जानते हैं कि इसकी वजह से कितने घर बर्बाद हो जाते हैं और कितना सब कुछ हो जाता है।
अगर ये सरकार शराब वराब बंद कर देगी तो ये बड़े बड़े <laughs> पानी महंगा हो गया, शराब सस्ती हो गई है।
हाँ वही तो,
इस देश का दुर्भाग्य है।
वही चीज़ है।
जिस देश में बढ़ोतरी अच्छाइयों की होनी चाहिए वहां बुराइयों की हो रही है।
बिल्कुल।
लेकिन हाँ, आपके माध्यम से वो प्रश्न पहुंच गया सरकार तक, भगवान करे मध्य प्रदेश में बंद हो जाए। लेकिन सबसे बड़ी समस्या है, हरियाणा में एक बार शराब बंद कर दी थी तो वो सरकार दोबारा लौटी नहीं।
नहीं सर, गुरुजी मैं
ये दुर्भाग्य है ना। कोई सरकार अगर अच्छे काम करे भी तो वहां की जनता उसका सपोर्ट नहीं करती है। भाई लोग, पिबक्कड़ लोग वोट गलत जगह डालाते हैं, फिर ये दुर्भाग्य है। आप सबको भी तो ये ड्यूटी निभानी है कि जो अच्छा कर रही है उस सरकार का साथ कभी नहीं छोड़ना चाहिए। ये आप लोगों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो अब ऐसे रिस्क कौन लेगा, हम क्यों छोड़ें सरकार भाई, पियो पियो। लेकिन आप और हम अगर ऐसी सरकार का सपोर्ट करें, हरियाणा में एक बार ऐसा बंद कर दिया था, वो सरकार आज तक नहीं लौट के आई। तो ये दुर्भाग्य है। यहाँ के लोग भी थोड़े ज़्यादा इंटेलिजेंट हो गए। फिर भी भगवान से प्रार्थना करते हैं आपकी मनोकामना पूरी हो।
बिल्कुल, आप एक बार कीजिए फिर हम भी इसका सपोर्ट करेंगे।
हाँ बस मैं कह दूंगा। इधर भी कोई हाथ उठा रहे हैं आप? अरे क्या बात, उठिए, खड़ी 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 खड़ी। अभी बेटा आपको माइक, चलो बोलो जल्दी।
राधे राधे गुरुजी, मेरा नाम निशा है और मैं तेईस साल की हूँ। मैंने आपका एक, मेरी मम्मा जी ने बताया था कि ध्यान ध्यान हम अपने माँ बाप का क्यों नहीं रख पाते हैं? जब वो वृद्ध हो जाते हैं उनको ऐसे वृद्धाश्रम में क्यों छोड़ देते हैं? आपने ध्यान के बारे में बताया था कि ध्यान सब कुछ भुला देता है, लेकिन हम अपने माँ बाप को ही क्यों भूल जाते हैं? मेरी मम्मा रोज़ यहाँ आती है, मैं भी सोचती हूँ कि मैं भी उनके साथ आऊँ, परंतु मुझे घर का काम बहुत ज़रूरी होता है।
हम्म
बट मैंने टीवी पे सुना है,
तुम्हारा क्या मतलब है जो यहाँ आते हैं घर के काम नहीं करते हैं?
नहीं करते हैं, मैं वो नहीं कह रही हूँ, करते हैं।
हैं? ये सब करके आते हैं। कितने लोग बैठे जिन्होंने तिलक लगाया? सब मुंड सुंड खुंड बैठे एकदम, कोई मतलब नहीं। तिलक लगाएंगे लोग हमारी हंसी करेंगे, ये हमारे दिल में रहता है। अरे भाड़ में जाए ना लोग, मुझे लोगों से मतलब क्या है? अगर मुझे मेरे धर्म की चिंता है, अगर मुझे मेरी आत्मा के धर्म को छोड़ो, अपनी आत्मा की चिंता है तो अपनी आत्मा की चिंता भी धर्म के साथ ही दूर होती है।
एक बात बताओ, शरीर सच्चा है कि आत्मा? शरीर मरता है कि आत्मा? हम लोग जिंदगी जी किसके लिए? शरीर के लिए कि आत्मा के लिए? झट झूठे। कपड़े पहने शरीर के लिए, खाना खाया शरीर के लिए, नोट कमाए शरीर के लिए, आना जाना किया शरीर के लिए, दुनिया से रिश्ते बनाए शरीर के लिए, ये किया शरीर, आत्मा के लिए किया क्या है हमने? जबकि आत्मा ही हमारी है। तुम्हारे अंदर क्यों कहते लोग मर गया, मर गया कौन? बोले जब आत्मा चली जाती है शरीर मर जाता है, और हम लोग जिंदे रहते हैं शरीर के लिए, ऐशो आराम करना चाहते हैं, शरीर को सुख देना चाहते हैं, और आत्मा की सुध बुध भूले बैठे। तो इसलिए हमारे यहाँ पाँच सौ भगवान नहीं है, भगवान एक ही है। टाइम टाइम पे जब जब दुष्ट बढ़े तब तब भगवान आए और उन्होंने लीला की। इसलिए मेरे भैया आपको उनको एक ही बात बताना और आप भी समझ लो, मेरा इष्ट वो है जो मेरे दिल को भा जाए। और धर्मों में ऑप्शन नहीं है, I have many options. अगर राम जी की मर्यादा अच्छी नहीं लगे तो कृष्ण जी की चंचलता से भक्ति कर ले, और कृष्ण जी की चंचलता अच्छी नहीं लगे तो राम जी के उस मर्यादा पुरुषोत्तम स्वरूप को भज ले। किसी को भी भज ले, बेड़ा पार होगा, चाहे शेरा वाली हो, चाहे शंकर जी हो, चाहे हनुमान जी हो। यहाँ जितने भी लोग बैठे हैं, बच्चे लोग, सब समझ लीजिए एक बात को, आप जिस भगवान को भी दिल से भज लोगे वो आपका बेड़ा पार कर देगा। प्रमाण के तौर पे सूरदास जी कभी राम जी के गीत नहीं गाते थे, वो कृष्ण जी के ही गीत गाते थे। और तुलसीदास जी कभी कृष्ण जी के गीत नहीं गाते थे, वो हमेशा राम जी का, और दोनों का बेड़ा पार हुआ। आज मैं एक जगह पे किसी ने ट्विटर पे लिखा है मुझे, आज के व्यक्ति की समस्या क्या है, ये जानता बहुत कुछ है पर मानता कुछ नहीं है। ये जानता बहुत है लेकिन मानता नहीं है। प्रॉब्लम है मानने की। जिस दिन आप मानने लग जाओगे उस दिन आपकी टेंशन आधी से ज्यादा कम हो जाएंगे। तो आज के बाद माथे पे तिलक लगेगा? प्रॉमिस करो। कौन कौन यंग बच्चे कह रहे हैं कि आज के बाद मेरे माथे पे तिलक होगा? हम्म, आई सी it. जिन जिन ने लगा रखा है, I proud of yourself seriously. और जिन्होंने नहीं लगा रखा है, मैं उनको एक सलाह जरूर दूंगा, जिंदगी बार बार नहीं मिलती, इसके साथ खिलवाड़ मत करिए। आप बैठ जाओ बेटा, जिंदगी बार बार नहीं मिलती है। आप इसको हीरो बन के गुजार दो या भक्त बन के गुजार दो, ये आपका डिसीजन। हीरो मूवियों में ही होते हैं, रियल लाइफ में कोई हीरो नहीं होता। रियल लाइफ में अगर आप कुछ पाना चाहते हो तो मेरे ठाकुर जी से सच्चा प्यार करो, उनके भक्त बनकर जिंदगी जियो। मैं ये जिंदगी जियो, कमाओ खाओ खूब, लेकिन अपना अच्छा और बुरा सोचते हुए तो सोचो कम से कम कि तुम्हारा अच्छा किसमें बुरा किसमें। तो जितने भी यंग बच्चे बैठे, माथे पे तिलक, गले में कंठी, आप हमेशा धारण करें, ऐसा आपसे अनुरोध है। अपने धर्म को, और जो भटके हुए लोग हैं, जैसे ऐसे क्वेश्चन, भगवान अनेक हैं, ये हैं वो हैं, ऐसे लोगों को भी समझावें, उनको भी सद्मार्ग पर अपना भला करें, दूसरों को भी उस तरफ लेकर आवें। बोलो राधे राधे। और कोई क्वेश्चन? जब तक मैं नहीं कहूंगा खड़े नहीं होना है, जब तक मैं नहीं कहूंगा खड़ा नहीं होना किसी को। ले तू अपना नाम बता के।
उत्सव। महाराज जी, मेरा क्वेश्चन है कि गौ माता की सेफ्टी के लिए हमें क्या करना चाहिए?
हेलो, दोबारा बोलो।
महाराज जी, हमारा मेरा क्वेश्चन है कि हमारे गौ माता की सेफ्टी के लिए क्या करना चाहिए?
इनको अपील करनी चाहिए कि अभी भी जग जाओ, वरना आज जैसे गौ माता काटी जा रही है, कल को तुमको भी ऐसे ही काटा जाएगा। इनको अपील करो, करो करो सबको, जितने भी यहां बैठे हैं ना, ये अपने आप को हिंदू की औलाद कहते हैं, इनको अपील करो कि जैसे आज गौ माता काटी जा रही है, वो भी दिन दूर नहीं कि एक दिन तुम भी ऐसे ही काटे जाओगे।
जैसे गौ माता आज काटी जा रही है, वो दिन भी दूर नहीं है जैसे तुम भी एक दिन काटे जाओगे।
अभी नहीं तो कभी नहीं।
अभी नहीं तो कभी नहीं।
जाग जाओ, अपने धर्म को पहचानो, अपने आप को पहचानो, क्योंकि हम साधारण लोग नहीं हैं।
जाग जाओ, अपने धर्म को पहचानो, अपने आप को पहचानो, क्योंकि हम साधारण लोग नहीं हैं।
भगवान ने हम ही को धर्म की रक्षा के लिए भेजा है।
भगवान ने हम ही को धर्म की रक्षा करने के लिए भेजा है।
अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा?
हम अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा?
अगर अभी हमने धर्म की रक्षा नहीं की
अगर हमने अभी धर्म की रक्षा नहीं की
तो आने वाली पीढ़ी हम पर थूकेगी।
आ, तो आने वाली पीढ़ी हम पर थूकेगी।
मैंने नहीं कहा, इस बच्चे ने कहा है सब कुछ। जो कुछ कहना हो इसको कहना, और इसकी सच्ची अपील है दिल से। क्वेश्चन बहुत गजब का उसका। I seriously proud of you. गौ की रक्षा के लिए हम सबको आगे आना चाहिए, और बेसिक तौर पर हम लोग ऐसा कर सकते हैं कि हम एक एक गाय पालें अपने घरों में। घरों में अगर गौ रखने की जगह नहीं है तो जो देहरादून में गौशाला है वहां एक गौ दें, और उस गौ की देखभाल अपने द्वारा पूरी साल करें। पूरी साल मीन्स एक साल से ही काम नहीं चलेगा, जब तक वो गाय है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हम ले। सिर्फ बात हम लोगों में एक ही बड़ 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 करते रहते, बोलते रहते, करना कुछ नहीं है। जब करने पे आ जाएंगे ना तो पिचासी करोड़ हिंदुस्तानी में, हिंदुस्तान में हिंदुस्तान भारतीय हिंदू रहते हैं, सिर्फ हिंदुस्तान में पिचासी करोड़। एक एक गाय पालेंगे तो बट में नहीं आएगी।
आएगी? नहीं आएगी ना। कितनी, मेरे को कोई पता ना, सिर्फ पांच सात करोड़ गाय रह गई हैं, फिर वो भी नहीं रहेंगी। फिर जब जानवरों, शेर और इनकी तरह जब पांच सौ रह जाएंगी तब कहेंगे गाय बचाओ, तब सरकार कानून बनाएगी। कब? जब पांच सौ रह जाएंगी। चलो छोड़ो बेटा, भगवान से प्रार्थना करते हैं हम सब थोड़े समझे इस बात को। और आप खड़ी हो जाइए, कम शब्दों, आप नहीं, बच्चों का क्लास है, आप लोग नहीं खड़े हो सकते हैं। मेरा निवेदन है कम शब्दों में ही क्वेश्चन करें। और
महाराज श्री जी को हम भक्तों की तरफ से श्री राधे राधे।
राधे राधे।
महाराज श्री जी, हम ये पूछना चाहते हैं, जिस दिन से यहाँ पे भागवत शुरू हुआ ना, तो उसी दिन से हमने जब ध्यान, जब भी आंखें बंद करते हैं, हमें ये गोल सा ब्रह्मांड नजर आया। कल लास्ट दिन तक भी, कल तो मुझे इतना नजर आया, इतना नजर आया, उसमें श्री राधा रानी श्री कृष्ण भगवान विराजमान है नील वर्ण के। और जब मैं आस्था में आपकी जो देखी थी ना लाइव टेलीकास्ट, उसमें भी वो मैंने सोचा आस्था में कैसे आ गए नील वर्ण के अपनी राधा रानी के साथ कन्हैया आपकी आस्था व्यासपीठ पे दिख रहे थे वो, और इसी तरह वो अभी दिखे मुझे कल। बहुत ज़्यादा हम बहुत परेशान हो गए थे, हम बहुत हो गए थे ये क्या हो रहा है हमसे। तो आप बता दीजिए कि ये क्यों हो रहा है हमसे।
ये आपने आज बहुत बड़ा अपराध किया है पब्लिकली ये क्वेश्चन करने से।
सॉरी।
भाई मुझसे नहीं, भगवान से बोलेगा।
जी जी
देखिए ये कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो भगवान हर किसी को हर किसी को नज़र नहीं पड़ती है।
सर,
ये जिन बहुत कम लोगों को ये ऐसा अनुभव होता है, और जिनको अनुभव होता है, मैं हमेशा कथा में भी कहता हूँ उन्हें पब्लिकली शेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये एक पर्सनल मैटर है, उस मैटर को अपने अंदर में ही इंजॉय करना चाहिए।
सर तभी हम आपसे पर्सनली मिलना चाहते हैं। ऐसे तो बहुत आए दिन होते रहते हैं हमसे, अब तो साक्षात नजर आते हैं वो हमें खाना।
बस तो ठीक है, भगवान ऐसे ही आपको देते रहे। माइक दे दीजिए आप हमें।
जय श्री राधे राधे।
राधे राधे। हाँ ठीक है। और इधर से कोई? अरे तब आप बुढ़ापे में क्वेश्चन मत करिए, अब ये बच्चों की कोई क्लास चल रही है। हाँ बेटा तुम करोगे, चलो खड़े हो जाओ, इनको दे दो।
महाराज जी राधे राधे।
हम्म, राधे राधे।
महाराज जी आपने जैसे बोला कि भगवान पाँच सौ नहीं है, गॉड एक ही है।
हम्म, अरे एक भी नहीं मरा, आबादी सारी उन्हीं की है। और ये जितने भी ये जो वो लठ से घड़े पड़े हैं वो तो हिंदुओं के ही हैं सारे। जो इंसान कमजोर होता है ना, वो अपना ढिढोरा पीट पीट के अपने आप को बड़ा साबित करना चाहता है। याद रखिए, who is Jesus?
उनका बाइबल कहता है he is a son of God, then who is God? जब वो भगवान का बेटा है तो भगवान कौन है? वो जीसस को ये लोग कहते हैं गॉड, बाइबल कहती है he is a son of God, वो भगवान का बेटा है। Then who are you? You are also son of God. भाई हम और आप भी तो भगवान के बेटा हैं, तो जीसस कौन हुआ? बोला अपना ही तो भैया है, सच्ची में अपना ही भैया है। वो क्रिश्चियन धर्म का प्रचार करने से पहले हमारे भारत में दस वर्ष बिता के गया और यहां से अध्यात्म की शिक्षा सीख कर गया, तब जाके उन्होंने धर्म का, और गीता की ही नकल है बाइबल। पढ़ लीजिए गीता और बाइबल दोनों पढ़ लीजिए, और दोनों का प्रादुर्भाव पढ़ लीजिए। गीता पहले आई, बाइबल पहले आई, तो समझ लेना गीता बाइबल की नकल है, और अगर गीता पहले आई तो बाइबल फिर गीता की नकल है। तो पढ़ ले, पढ़ ले, पता चल जाएगा who is real God. मेरे कृष्ण की वाणी में ही बाइबल है, मेरे कृष्ण की वाणी में ही कुरान है, मेरे कृष्ण के बाइबल में ही, कृष्ण की वाणी में ही ये गुरु ग्रंथ साहिब है। सब कुछ गीता पे से ही आया है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि कोई छोटा है कोई को बड़ा, मैं किसी धर्म को छोटा बड़ा नहीं कहता। मैं सिर्फ इतना कहता हूं कि आप सब अपने अपने धर्म की रक्षा करिए, लेकिन किसी के धर्म को नीचा करके अगर आप अपने आप को बड़ा बनाते हो, इसका मतलब है आपसे छोटा कोई इंसान है ही नहीं दुनिया में, कोई नहीं है। हिंदू कहते हैं कि तुम धर्म परिवर्तन करो हमारे हिंदू बन जाओ, हम तो नहीं कहते। क्यों नहीं? हम क्यों कहें? प्राकृतिक स्वयं ही आ रहे हैं लोग। जब गीता पढ़ ले तो अपने आप हिंदू धर्म अपनाना चाहता है, रामायण पढ़ ले तो अपने आप। हम तो कहते ही नहीं, हम तो आ, कहीं लगाए कथा पंडालों में शिविर लगते हैं कि धर्म परिवर्तन शिविर, कोई व्यक्ति डोल रहे नहीं। क्यों? क्योंकि हम तो ऑलरेडी फिक्स्ड हैं, हम तो तब से लेके अब तक और आगे तक रहेंगे और होगा पता नहीं भैया, क्योंकि उनके धर्म के विषय में ज्यादा जानते नहीं। ठीक है, तो उनकी भी पट्टी पढ़ाना कहाँ कहाँ जहाँ इनका शमशान हो। हमारे यहाँ तो जला के खत्म कर देते, ये तो याद भी रखते इस चक्कर में हमारा जीसस इनको जिंदा करेगा, करवा ले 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 दादा माए आज तक तो भाई ना है, अब है जहाँ भगवान जाने। और बेटा हम्म समय हो, अभी तुम जिनके क्वेश्चन हो गए वो हाथ नहीं उठाएंगे बिल्कुल भी। और हम्म हाँ बेटा तुम करो।
आपको मेरा प्रणाम।
राधे राधे।
आ, मैं मेडिकल की कोचिंग कर रही हूँ, एम बी बी एस की, तो मैं पढ़ाई में मेहनत का महत्व जानना चाहती हूँ आपके थ्रू, तो प्लीज़ आप मुझे बताइए कि
पढ़ाई का महत्व तो अच्छा होता ही है जब तक आप मेहनत।
मेहनत मेहनत के ऊपर जानना चाहती हूँ मैं कि जैसे कि कई लोग बहुत मेहनत करते हैं, एंड में वो हार मान जाते हैं, तो फिर उस चीज़ के पीछे नहीं लगते हैं, और कई लोग बार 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 उसी के पीछे लग जाते हैं, तो किसी को तीन बार में, किसी को चौथी बार में तो सफलता मिलती ज़रूर है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं हार क्यों मान लेते हैं अपनी लाइफ से या पढ़ाई से या किसी और चीज़ से भी।
देखिए मैं आपको एक बात कहूँगा, अगर ज़िंदगी में सक्सेस होना है तो कभी फेलियर होने से मत डरिए।
हाँ जी,
मुश्किलें उन्हीं के आगे आती हैं लाइफ में जो आगे बढ़ना चाहते हैं। जो घर में बैठे हैं उनके क्या खाक, वो कहते हैं ना, सहसवार ही गिरते हैं जंगे मैदान में, वो कमज़ोर क्या गिरेंगे जो घुटनों के बल चलते हैं।
हाँ जी,
है? जिनको चलना ही नहीं है, जिनको सीखना ही नहीं है, वो तो कहाँ गिरेंगे। गिरते तो वही हैं जो चलना सीखते हैं। आप आगे बढ़ते रहिए, आप प्रैक्टिस करिए, आप मेहनत करिए। और हाँ, मेरा भगवान कहता है कि मेहनत का फल तो बहुत मीठा होता है। हो सकता है तुझे ज़्यादा मेहनत करनी पड़े, उसका फल भी ज़्यादा अच्छा होगा। Wait and watch, I give you everything, not I am say, he said.
watch, thank you, God से
तो वो जो कहते तो उसको फिर आप अपनी ज़िंदगी में रखिए और हार नहीं मानिए। कई लोग आ जाते हैं जो आपको नीचा दिखाते हैं, नहीं नहीं ये मत करो, ये वो गलत रास्ते भटकाते हैं। नहीं, एक एम बना लो अपनी ज़िंदगी का कि मुझे ये बनना है, और फिर उसकी तरफ लग जाओ, रात दिन लग जाओ। और फिर देखिए आजकल के बच्चे भटक जाते हैं, जैसे ही यंग होने लग जाते हैं उनको एक वो चौदह फरवरी में वो जो फूल मिल जाता है, हाँ वो फूल मिल जाता है एक रेड वाला, उस दिन से वो ऐसे नीचे गिर जाते हैं कि वो अपने एम से नीचे गिर जाते हैं।
Valentine day,
जिसने उसको कंट्रोल में कर लिया, जिसने अपनी उस फीलिंग्स को दबा लिया और अपनी मेहनत पे लग गया, वो अपने इस ड्रीम को जरूर कंप्लीट करता है। ऐसा मेरा मानना है। ठीक है, पक्का?
thank you.
Welcome. Mic दे दीजिए। और किसी ने? बच्चों को पूछ रहा हूं, जरूरी आपको हाथ उठाने हैं, सिर्फ बच्चों का बात है आज है। ए इधर आओ, इधर आ जाओ, माइक लाओ इधर, आप खड़ी हो जाइए।
महाराज जी राधे राधे।
हाँ जी।
महाराज जी मेरा सवाल है कि जैसे मेरे पापा कहते हैं कि हम तीन भाई बहन हैं, तो हम हमेशा मतलब एक साथ रहें। अम, पापा अयोध्या के रहते हैं, वहाँ पे मखोड़ा धाम है, वहाँ पे हम सब रहते हैं।
हम्म
तो फिर पापा कहते हैं कि जैसे कि रामचंद्र जी अपने भाई बहन के भाई के साथ हमेशा के साथ रहते थे, तो तुम लोग भी ऐसे ही रहो। तो फिर जैसे कभी भी सिर्फ हम में कभी लड़ाई ना हो और हम सब अच्छे से रहें।
हम्म
और जैसे मेरे पापा मतलब अपने भाइयों के साथ रहते हैं, तो हम मैं ऐसा क्या करूं कि जैसे मेरे दोनों भाई बहन से कभी भी लड़ाई ना हो।
तो तुम्हें तो अलग जाना ही पड़ेगा शादी होने के बाद।
वही वही तो है बात।
बात तो क्या, वो तो फिक्स है। राम जी की भी बहन गई थी, शांति का विवाह हुआ था ना राम जी की धर्म की बहन का, तो उनको भी जाना पड़ा था। हाँ, मन में एक अच्छी भावना रहनी चाहिए कि हम लोग अपने भाई बहन का बुरा नहीं करना चाहते ना, और भाई भाइयों में इतना प्रेम हो, एक ये ये घर के परिवार के माहौल पर भी बहुत कुछ डिपेंड करता है कि हम लोग किस तरीके से लाइफ जी रहे हैं, हमारे पेरेंट्स किस तरीके से जी रहे हैं। अगर कोई भाई सिर्फ ज़मीन या प्रॉपर्टी या मनी के पीछे सिर्फ अपने भाई से लड़ता है, मेरी नज़र में वो is a फूल, वो सिर्फ मूर्ख है। याद रखने वाली बात यह है, ज़मीन जायदाद प्रॉपर्टी पैसा न किसी के साथ गया और न किसी के साथ जाएगा। तेरे बट में जितना है वो तो तुझे मिलेगा ही। इसलिए लोभी न बनने की बजाय एक अच्छा ब्रदर बनना चाहिए, अच्छी बहन बनना चाहिए, एक ऐसा भाई बहन बनना चाहिए जिससे मुझे कुछ चाहिए नहीं, मुझे देना अपने भाई को। ये भाव हर एक भाई में बहन में रहे, बहन में भी, भी रह सकता है। मुझे लेना नहीं है, मुझे अगर छोटा है तो और ज़्यादा देना है। राम जी छोड़ के क्यों चले गए? क्योंकि मेरे भैया को मिलेगा, भरत भैया को मिलेगा। भरत जी ने छोड़ दिया, नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए, मुझे राम जी को देना है। अब कहेंगे आज के भाषा में कहेंगे कि नहीं आजकल राम तो कोई नहीं बन सकता। अरे नहीं बन सकता, कोशिश तो कर। अगर तू राम नहीं बन सकता तो कम से कम रावण भी तो बनने की कोशिश मत कर। रावण लात मार के निकाल देता अपने भाई को और राम स्वयं निकल जाते अपने भाई के लिए। ये फर्क है राम और रावण में। राशि तो दोनों की एक ही है। तो इसलिए जब हमारे हृदय में दया उत्पन्न होती है, सबसे पहले जितने बच्चे यहाँ बैठे हैं, दया के बिना इंसान शून्य है। दया के बिना आप अच्छे इंसान नहीं बन सकते। भगवान भी इसलिए भगवान है क्योंकि वो दयालु है। हम भी उसी भगवान की औलाद हैं, तो हमें भी वो दया अपने जीवन में अपनानी चाहिए। नफरत मत करो, भाइयों से नहीं किसी से भी मत करो, नफरत नहीं करनी। आप नफरत करोगे तो अपने आप में बहुत बड़ा जहर घोल लोगे और आप जीना बंद कर दोगे। ये नफरत का जहर तुम्हें जला देगा, घोल देगा। तो नफरत न करें, दया करें, अपने भाई बहन के साथ अच्छा व्यवहार करें और कोशिश करें उसे लेना नहीं है उसको। जब ये भावना आ जाएगी तो आप कभी अलग नहीं होगे। ठीक है, thank you. और you yes, हाँ जी,
हाँ, कई लोग ऐसे होते हैं मतलब कि जो भूख से मरते हैं और कुछ प्यास से मरते हैं, कुछ कपड़ों से, कपड़े ना होने की अभाव से मरते हैं।
हाँ जी।
और तो हम लोग उनके लिए क्या कर सकते हैं? कभी-कभी ऐसा होता है कि वो लोग हमें नहीं ढूंढ पाते और हम लोग उन्हें नहीं ढूंढ पाते, तो कैसे हम उनकी सेवा कर सकते हैं? और
कोशिश तो करनी चाहिए वहां तक पहुंचने की।
जब आप कोशिश करेंगे तो आप पहुंचेंगे। हो सकता है आप सबके पास नहीं पहुंचे, लेकिन कुछ के पास तो पहुंच जाएंगे। इंसान वहां जरूर पहुंच जाता है जहां वो पहुंचना चाहता है। कहते हैं ना, जहां चाह वहां, जब चाह ही नहीं होगा तो कहां से पहुंचेंगे? ये क्वेश्चन नहीं है, ये तो अपने आप इंटरनली आपको अपने आप को इम्प्रूव करना होगा, अपने आप को ये बताना होगा कि अगर मुझे किसी का सपोर्ट करना है तो मुझे करना है, मुझे किसी को हाँ ढूंढना पड़े, किसी की मदद लेनी पड़े तो करिए, लेकिन अगर आप पहुंचना चाहेंगे पहुंच जाएंगे। ठीक है, thank you. वहां दे दो पीछे।
गुरुजी प्रणाम।
राधे राधे।
मुझे गुरु दीक्षा के बारे में जानना है कुछ।
क्या
गुरु दीक्षा क्या चीज़ है, मतलब
क्या चीज है
मतलब कुछ मतलब क्या है गुरु दीक्षा?
पता नहीं कौन लिख के आया, और ऐवें ही सबके फंदा पड़ गया गले में। यहाँ भी आज भी कई फंदे में पड़ गए हैं, आज भी कई चक्कर में। चीज तो आधी किलो है, माला झोली चंदन कंठी और ये वो, वो आधी किलो का वेट है उसमें कम से कम, इतना तो होगा। और वहां से देता है देवेंद्र, हमें तो ये कहते हैं डाल दो, हम डाल देते हैं। बेटा दीक्षा एक अध्यात्म का सबसे पवित्र मार्ग है। जब आप इस संबंध को स्वीकार करते हैं तो आपका भगवान के साथ संबंध होता है। जैसे एक लड़की की शादी होती है सामाजिक तौर पे, तो वो अपना जीवन, बचा हुआ जीवन अपने पति के हवाले कर देती है, माँ बाप भाई बहन सबको छोड़ के। फिर जीवन किसके लिए जीती है? अपने पति के लिए और ससुराल के लिए। ठीक वैसे ही जब कोई दीक्षा लेता है तो उसका संबंध भगवान से जुड़ जाता है, फिर वो दुनिया के सारे रिश्ते उसे झूठे लगते हैं, फिर वो पवित्र रिश्ते को निभाने के लिए निकल पड़ता है, और वो जीवन की सबसे अच्छी शुरुआत होती है। क्योंकि अध्यात्म जहां पर ईश्वर से मिलने का एक बहुत पवित्र रास्ता है। जीवन मिला किस लिए? खाने कमाने के लिए, सोने के लिए। ये काम तो पशु भी करते हैं, गधे भी करते हैं, श्वान भी करते हैं, एनिमल्स तो यही सब करते हैं। लेकिन इंसान कर सकता है हरि मिलन की इच्छा प्रबल, इंसान कर सकता है भगवान से मिलने का दृढ़ संकल्प, और वो गुरु दीक्षा के माध्यम से ही प्रारंभ होता है। ठीक है, इसलिए जीवन में जित, और ये कोई उम्र नहीं है। बहुत से लोग कहते हैं बुढ़ापे में दीक्षा लेंगे, बुढ़ापे तक जिंदा रहेंगे गारंटी है। आज अगर तेरी समझ है तो आज से दीक्षा ले, क्योंकि जब हम अध्यात्म में जाते हैं तो हमारा नया जन्म होता है उस दिन।
किस दिन? जिस दिन हम लोग दीक्षा लेते हैं। आज जिन लोगों ने दीक्षा ली है ना, उनका आज अध्यात्म जन्म दिवस है, आज उनका जन्म दिवस है। यहाँ कौन कौन हमारे जिन्होंने हमसे दीक्षा ले रखी है, कौन कौन बैठे अभी भी और पहले भी हैं? समझ गए? आपका जन्म उसी दिन हुआ जिस दिन आपने दीक्षा ली है, इसलिए दीक्षा जरूर लेनी चाहिए। ठीक है बेटा, दे दो माए। अब बंद करें। मैं आपको थोड़ी सी अपनी कुछ चीजें संदेश दे देता हूं। क्वेश्चन तो होते रहेंगे, क्वेश्चन जितनी देर बैठे रहेंगे उतनी देर क्वेश्चन होते रहेंगे। मैं आप सबसे कुछ पर्सनल धर्म के विषय में आपको बताता हूं, जो आपको स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में नहीं मिलता, जो हमारे शास्त्र हमें देते हैं, वो आज मैं आपको देने की कोशिश करता हूं। अगर आपको अच्छा लगे तो जीवन में अडॉप्ट कीजिएगा, और अगर ना अच्छा लगे तो मेरा मुझे दे के चले जाइएगा, और मैं सॉरी बोल दूंगा कि आपका टाइम में ले लिया। लेकिन अच्छा लगे तो जीवन में उतार देना, और आपको thank you बोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं आपके लिए काम कर रहा हूं। जीवन बहुत छोटा सा है। मैं जन्म समस्याओं से शुरू करता हूं। नाउडेज इस संसार में, इस देश में बहन बेटियां सुरक्षित नहीं है। हैं क्या? हम्म वजह वजह क्या है? वजह है वो लोग कुछ जानते ही नहीं है। वो जिस सर्कल में रहते हैं उस सर्कल में सिर्फ उनको बताया गया कि लेडीज, गर्ल्स सिर्फ भोगने का विषय है और कोई दूसरा विषय ही नहीं है। और ये पाश्चात्य कंट्री की सभ्यता है, हमारे यहाँ की नहीं। हमारे यहाँ तो कहते हैं यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता। हमारे यहाँ इनको गर्ल्स नहीं कहा जाता, हमारे यहाँ इनको कन्या कहा जाता है, देवी कहा जाता है। हमारे यहाँ अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट इनको दी जाती है। लेकिन जब से हमारे ऊपर पाश्चात्य सभ्यता संस्कार हावी हुए हैं, तब से हमने इन लोगों की रिस्पेक्ट करना बंद कर दिया। और सिर्फ और सिर्फ जिस गली से बहन बेटियां निकल जाती हैं वहां गंदे गंदे अब्यूज वर्ड हम लोग इस्तेमाल करते हैं, और वो पूछे भी तो कह देते हैं हम तुमसे थोड़ी कह रहे हैं। ये अपनी शर्मिंदगी, अपनी बेहयाई को छिपाने का एक नया स्टाइल है।
हम लोग बहन बेटियों की इज्जत नहीं कर रहे, माँ बाप भी नहीं कर रहे। माँ बाप बेटी को जन्म लेने से पहले मार देते, और कोई भी व्यक्ति उनके ऊपर कुदृष्टि रखता है, उसकी वजह क्या है, रीजन क्या है? सरकारें बात करती हैं रेप रुकने चाहिए, अच्छी बात है। छेड़खानी रुकनी चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन रुकी क्या है? वो एक दिल्ली में कांड हुआ था, दामिनी कांड हुआ था, उसके बाद और एक हुआ निर्भया कांड हुआ। उस कांड के बाद, निर्भया कांड और दामिनी कांड के बाद इस देश में हर एक बहन बेटी की रिस्पेक्ट होनी चाहिए थी, क्या हुई? उसके और उसके बाद हर दिन ऐसी कोई न्यूज नहीं है, एक भी दिन सुनने नहीं जाता जिस दिन ये सब ना होता हो। वजह सरकारी तंत्र निष्फल है, सजा काफी नहीं है। नहीं, कितनी सजा दे लोगे आप? जबरदस्ती किसी का चरित्र सुधारा जा सकता है क्या? फांसी दे दो, एक को फांसी दोगे दूसरा और प्रकट हो जाएगा। सौ को फांसी दे दो, ये तो सवा सौ करोड़ की आबादी वाला देश है, जहां बूढ़े बूढ़े भी इश्क लड़ाने से बाज नहीं आते, उस देश में एक बहन बेटी सुरक्षित हो जाए कैसे उम्मीद कर सकते हो? जहां पचपन साल का बुढ़ा शादी करने की इच्छा रखता हो, जहां इतना मॉरल गिर गया हो, वहां उम्मीद करोगे कि बहन बेटियां सुरक्षित हो जाएंगी? बोलिए। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। तीन साल की बेटी सुरक्षित नहीं आपके देश में। वजह प्रॉपर वजह तक आज तक कोई पहुंचा नहीं है। सरकारें लंबी लंबी बातें करती हैं, न्यूज चैनलों पर सिर्फ बहस हो जाती है। प्रॉपर वजह क्या है? Because people nowadays characterless, चरित्रहीन व्यक्ति है। और चरित्रहीन चरित्रवान बनेगा कैसे? मूवी देखने से। जिसको सेंसर बोर्ड इंप्रूव करके भेजता है। बताइए, यहां जितनी लड़कियां बैठी हैं अपने भाई के साथ वो फिल्म देख सकती हो आप? बोलिए, देख सकती हो? और आजकल की फिल्मों को देख के क्या तुम्हें भगवान की पूजा करने का मन करता है?
हमारे नौजवानों को चरित्रहीन बना कौन रहा है? बोलिए, कौन बना रहा है? और सेंसर बोर्ड एक तरफ कह रहा है रेप नहीं होना चाहिए, एक तरफ कह रहा है बलात्कार नहीं होना चाहिए, और दूसरी तरफ नंगी लड़कियों को दिखाया जा रहा है इतने बड़े पर्दे पर। वो लड़कियां कहां से आई हैं? वो भी तो हमारे देश की हैं, जो सिर्फ दो छोटे कपड़ों में अपने पूरे मूवी को दिखाती हैं। जेन्युइन समस्या है, मुंह मत मोड़िएगा। ये जितनी भी लड़कियां हैं आगे जाके मां बनेंगी, और मां बनेंगी तो अपने बेटे को बताने का मौका मिलेगा आपको। मैं हिम्मत कर रहा हूं इस जगह पर बैठ के इतना खुला बोलने की, आपके भी कानों में हिम्मत होना चाहिए सच सुनने की। ये सेंसर बोर्ड अमेरिका का नहीं है, ये सेंसर बोर्ड भारत का है। और भारत की सभ्यता और कल्चर क्या है, ये सेंसर बोर्ड को भी और सरकार को भी समझना पड़ेगा, तभी भारत में रेप रुकेंगे, वरना मैं दावे से कहता हूं फांसी की सजा के बाद भी रेप नहीं रुकेंगे। दे लीजिए आप फांसी की सजा, कितनों को दोगे? हर रोज सौ लोगों को फांसी की सजा मिलेगी, तब भी रेप रुकने वाले नहीं, छेड़खानी रुकने वाली नहीं। इनको इंटरनली करेक्टर यूज बनाना होगा कि you maintain your character. और ये तब बनेंगे जब मूवी में ये सब चीजें दिखाई जाएंगी, नंगी पुंगी लड़कियां नहीं दिखाई जाएं, लड़के नहीं दिखाए जाएं। ये तब बनेंगे जब इन्हें रामायण पढ़ाई जाए, जब इन्हें गीता पढ़ाई जाए और इन्हें बताया जाए कि मोरल कीमत क्या है तुम्हारी, तुम्हारी आत्मा की कीमत क्या है, तुम्हारे चरित्र की कीमत क्या है, क्यों राम कहता है मुझे एक ही पत्नी चाहिए। तब समझेंगे ये लोग। पर कहां कौन पढ़ता है रामायण? कोई नहीं। उपन्यास पढ़, अरे तुम्हारे पढ़ने से अब क्या होगा, इन बच्चों की पूछ रहा हूं मैं। उपन्यास पढ़ेंगे, चरित्रहीन तो चरित्रहीन जरूरी नहीं किसी लड़की का हाथ पकड़ के या लड़के का हाथ पकड़ के आप चरित्रहीन होते हो, आप मानसिक तौर पर भी चरित्रहीन हो जाते हो, आप मानसिक तौर पर भी विषय भोग कर लेते हो, व्यभिचारी हो जाते हो। कब? जब आप गंदी स्टोरीज पढ़ते हो, गंदी स्टोरीज देखते हो। अठारह इयर्स से ऊपर देखें, एक अंक लगा दिया तो फिर इसका मतलब ये प्रूफ है कि अठारह इयर्स से नीचे नीचे वाले ही रेप करते हैं। गलत। मैं भारत सरकार का रूल रेगुलेशन तो नहीं बदल सकता, मैं कानून नहीं बदल सकता, मैं कोशिश कर सकता हूं जो मेरे पास आए हैं उनको बताने की, जो आप आए हो। अब आप बताओ, आपको बताऊं कि नहीं? हम्म बताइए। भाइयों से पहले जितने भी बच्चे बैठे हैं यहां, किसी भी बहन बेटी पे बुरी नजर उठाने से पहले सोच लेना कि तेरी भी बहन जवान है।
किसी को भी ये कहने से पहले कि she is my girlfriend, उससे पहले यह सोच लेना कि वो कभी भी कह सकती है he is my. बर्दाश्त कर पाओगे? कर पाओगे? जब तुम बर्दाश्त नहीं कर सकते तो उस बहन का भाई भी बर्दाश्त नहीं करेगा, खून खराबा होगा। और ना भी हो तो क्या हुआ, तू तो चरित्रहीन हो ही गया। मैं आपसे एक ही प्रार्थना करूंगा, जितने भी भाई लोग बैठे हैं, दूसरे की बहन की भी उतनी इज्जत करिए जितनी आप अपनी बहन की इज्जत करते हैं। और ये तभी संभव है जब आप धर्म को जान लेंगे, और जब तक आप धर्म को नहीं जान सकते तब तक आप ये कर ही नहीं सकते। बहुत से लोग कहते हैं धर्म से क्या मिलता है? धर्म से बेटियां सुरक्षित होती हैं, धर्म से माँ बाप को इज्जत मिलती है, धर्म से मेरी आत्मा बलवान होती है, स्ट्रांग होती है, धर्म से मैं चरित्रवान बनता हूं, धर्म से मैं सदमार्गी बनता हूं, धर्म से मैं लोगों को सुधार सकता हूं। इसलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है your religion my dear. अपने धर्म को टाइम दीजिए। आपके स्कूल में सिखाते हैं क्या? सिखाते हैं सब जो मैं अभी बोल रहा हूं? क्या सिखाते हैं? How to earn money, only on they are teaching you what? How to earn money, but they don't know how to live life. I teaching you, I am teaching you how to live. You are interested? Do you? क्योंकि ऐसा कहते हैं nothing is interesting if you are not interested. जब तक तुम इंटरेस्टेड नहीं हो अपने आप को करेक्टरवान, चरित्रवान बनाने में, तब तक यहाँ कुछ भी इंटरेस्टेड नहीं है। तुम्हें यह सोचना है लड़कों को कि क्या मैं अपनी माँ की कोख को लज्जित कर दूं दूसरे की बहन बेटी को शर्मिंदा करके? क्या मेरी माँ की कोख फिर सम्माननीय रहेगी? नहीं रह सकते, नहीं रह सकते। और I am sorry, अगर तू किसी बहन बेटी का साथ बुरा करता है तो एक दिन तेरे साथ भी होने वाला है, उसके लिए भी तैयार रहिए। ये बात भाइयों की, कन्याओं की। कितनी मॉडर्न है आप, कितनी? बहुत ज्यादा। हम्म क्या हम लोग इतने मॉडर्न हैं कि अपनी इज्जत को सरे बाजार में एक तमाशा, एक शोपीस बना दें? बोलिए, है क्या? कोई एक भी लड़की हो तो बताइए कि मैं ऐसी हूं। नहीं है ना? मत करिए, मत करिए। Please maintain your dignity. क्या करें? ऐसे कपड़े नहीं पहनने चाहिए जिससे लोगों की नजरें तुम पे टिके। अच्छा एक बात बताओ, हम तैयार होके किसके लिए जाते हैं? मुझे बताइए, बहन बेटियां बताएंगी, मैं तो कभी हो गए पता नहीं। हम लोग तैयार होके किसके लिए जाते हैं? हम्म बोलिए ना, जोर से बोलिए। और जब सब देखते हैं और गंदी बात बोलते हैं तो फिर उसमें फिर कसूर क्या है? फिर किसका कसूर है? उसको क्यों दोष दे रहे हो? आप तो तैयार ही होके इसलिए गए थे कि सब देखें आपको, और वो देख रहे हैं, देख रहे हैं, कुछ कह रहे हैं। इन जो बातें बहस चलती हैं ना टीवियों में और मूवियों में, इनके ऊपर मत जाना, क्योंकि इनका काम है सिर्फ पैसा कमाना। आपका काम पैसा कमाना नहीं है, आपका काम है अपने आप को मेंटेन रखना और अपने माँ बाप की इज्जत से अपने आप को जोड़ के रखना। गलत कह रहा हूं? बोलिए। माँ बाप जरूरी है कि उनकी इज्जत जरूरी है कि जो दुनिया में टीवियों पे बहस होता है वो जरूरी है? हैं? मूवी जरूरी है? मूवी में तो वो पैसे के लिए कपड़े कम पहनती हैं दे लड़कियां जो हैं, वो तो उनको तो पैसा मिलता है कई कई करोड़, और वो किसी और ही कंट्री से आई हुई हैं, उनकी थिंकिंग कुछ और है। आप और हम वैसे नहीं बन सकते। इसीलिए कहते हैं please respect yourself. You respect yourself, you will be respectable. If you don't respect yourself then I am sorry to say, तुम्हें सम्माननीय कोई नहीं कहेगा, फिर तुम सम्मान नहीं पा सकते। इसलिए अगर लड़कों की जिम्मेदारियां हैं तो लड़कियों की भी जिम्मेदारी है कि अगर तुम्हारे माँ बाप ने तुम्हें स्कूल कॉलेज भेजा है पढ़ने के लिए तो उनके विश्वास का कत्ल मत करिए, उनके विश्वास को खत्म मत करिए।
अगर ये लोग लड़के कह सकते हैं कि मेरी गर्लफ्रेंड है तो उसकी गुनहगार आप हैं, क्योंकि वो गर्लफ्रेंड आप बनी थी, वो बाजार में से खरीद के नहीं लाया था कोई। आपने permission the, yes I am your girlfriend. अगर लड़के गुनहगार हैं तो लड़कियां भी गुनहगार हैं। स्कूल कैसे जाना चाहिए, कॉलेज कैसे जाना चाहिए? मुझे देहरादून का तो पता नहीं, मेट्रो सिटियों में जाके देखो ऐसा लगता है कॉलेज में जाके फैशन शो में आ गए, कसम से। लड़के भी कम नहीं, वो भी उनका फैशन जो है अलग ही है। क्यों मेरे को अपना अंग प्रदर्शन करना है, क्यों मेरे को गंदा पुअर दिखना है, एकदम बकवास दिखना है? सिंपल बन के जाओ, और जब भी तैयार हो सबसे पहले एक ही बात याद रखो, कहीं मेरे माँ बाप की इज्जत को मेरी सजावट से नुकसान तो नहीं होगा। अगर इतना भी ध्यान रख लोगे तो मैं गारंटी से कहता हूं नब्बे परसेंट रेप रुक जाएंगे हिंदुस्तान में। फिर आप जब तिलक लगा के जाएंगी, गले में कंठी पहन के जाएंगी, भगवान का नाम जपती हुई जाएंगी, किसी राक्षस की नजर पड़ेगी आप पे? बोलिए, हैं? और यहां तक कि ये वो देश है जिस देश में सीता माँ की रक्षा करने के लिए जटायु अपने प्राणों को न्योछावर कर देता था। आज वहां के इंसान रावण के भी बाप बन गए। रावण ने जबरदस्ती नहीं की थी सीता मैया से। ये आज के लोग रावण की उंगली की धोवन भी नहीं है, इतने बुरे हो गए ये लोग। इसलिए क्योंकि आप मेरे को फील हो रहा है कि आप यहाँ आए हो, आप मेरे हो, मैं एन के एन प्रकारेण मैं भी मेरी बातों से कई भाई लोगों को या बहनों को बुरा लगे, लेकिन मेरा लक्ष्य आपको बुरा लगाना नहीं है। मेरा लक्ष्य है आप तक मेरा मैसेज पहुंचाना, आपको सुरक्षा देना। अगर आपको लगे कि मैंने सही कहा है तो आज के बाद एज ए हिंदू माथे पे तिलक, गले में कंठी, हाथ में कलावा, मुख में भगवान का नाम, प्लीज रिस्पेक्ट your religion. अगर आप ऐसी जिंदगी जीते हो तो अगर कोई तुम्हारे ऊपर बुरी नजर रखेगा भी तो मेरा ठाकुर जी उसकी नजर फोड़ देगा। आप बताओ इस दुनिया में सबसे बड़ा रक्षक कौन है? जोर से बोलिए। पक्का ना? वो बचा लेगा ना हर जगह, लेकिन पहले उस पर यकीन तो करना पड़ेगा। अब यकीन ही नहीं करो तो कैसे वो बचाएगा बताना? कौन कौन मेरी बात से सहमत है?
जो नहीं है सहमत वो नीचे रखिए, कोई जबरदस्ती थोड़ी, मैं कोई इलेक्शन थोड़ी लड़ लड़ रहा हूं कि आपकी एक वोट से मैं जीत जाऊंगा। जो सहमत नहीं वो नीचे रखिए अपना हाथ, और जो सहमत है वो ऊपर करिए पूरा ढंग से, ऊंचा उठा के करा, हाँ ये बात नीचे करो। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा, आप अपने धर्म का सम्मान करें, अपने माँ बाप का सम्मान करें, धर्म के साथ जिंदगी जिए, जैसा धर्म कहता है वैसा। शादी से पहले कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं, ब्रह्मचर्य का पालन करें शादी से पहले तक। और मैं आपको एक और एडवाइस दूंगा, अगर आप मान सकें तो, कि शादी से पहले कोई मूवी ही मत देखिए आप। ये बहुत बड़ी एडवाइस है जो कोई माई का लाल नहीं देगा। मम्मी पापा कभी कभार दे सकते हैं और कोई ज्यादा नहीं देंगे। और आपके फ्रेंड तो बिल्कुल भी नहीं देंगे जो आपके हाथ में हाथ डाल के मूवी देखने जाते हैं, वो तो बिल्कुल भी नहीं देंगे। पूछिए क्यों? जब आप गंदे दृश्य देखते हो तो वो गंदगी जीवन में करने की इच्छा पाल ही लेते हो, और जब ये गंदगी जीवन में करने की इच्छा हो जाती है तो फिर आपको कोई सुधार नहीं सकता। मैं भी नहीं, भगवान भी आ जाए तो भी नहीं। भगवान मार भली दे, सुधार नहीं सकता। भगवान है वो तो मार सकता है पर सुधार नहीं सकता, क्योंकि यहां हावी हो गई है वो गंदगी दिल और दिमाग पर। जितनी भी बहन बेटियां बैठी हैं सब बताना ईमानदारी से, मम्मी पापा से किसके चक्कर में झूठ बोलते हो आप? जोर से बोलो और जोर से बोलो। कभी दोस्तों ने मना किया बेटा हमारी वजह से, देखो तुम हमारे फ्रेंड हो, अपनी मम्मी पापा से झूठ मत बोलना। वो पुश करते हैं, बोलते ना ना चले ना दोस्त के घर गए फिर चलते मूवी गए, और मम पापा मम्मी को लेके गए हुए थे उसी थिएटर में। पापा ने पूछा कौन से, आजा यहाँ बैठ जा मेरे बगल में। और जो दोस्त तुम्हें गंदा काम करने के लिए कहे उस दोस्त से जितना दूरी बना लोगे तुम्हारे फ्यूचर के लिए अच्छा है। कई बार आपने न्यूज़ सुनी होगी, उसका जानकार फ्रेंड था, उसने बुलाया, वो लड़की उसके यहाँ चली गई, दस लोग वहां ऑलरेडी, क्या क्या नहीं सुना आपने। आप किस पे भी यकीन करते हो? और तुम यकीन अगर अपने माँ बाप के विश्वास को तोड़ते हो तो फिर तुम्हें कोई सेफ नहीं कर सकता। सबसे पहले अपने माँ बाप का विश्वास, अपने धर्म का विश्वास बना के रखिए। मैं क्या हूं, मुझे क्या मिलेगा अगर तुम चरित्रवान बन जाओगे तो? तेरे मम्मी पापा दो चार करोड़ दे देंगे मुझे, दो चार हजार दे देंगे? नहीं ना। मुझे मिलेगा एक भारत का सुंदर सा बच्चा, चरित्रवान बच्चा, धर्म को मानने वाला बच्चा, जो अपना कल्याण करने के लिए एक नेक रास्ता चाहता है। बस मेरा यही बहुत बड़ा काम हो जाएगा। आप सबसे प्रार्थना करता हूं, अगर बांट सकते हो तो अच्छा ही इस दुनिया में बांटो मेरे भाई बहन।
आज जिंदगी जीजिए, क्योंकि who has seen tomorrow, कल किसने देखा है। Whatever you want to do you do today, you just start now. अच्छाई कल पर नहीं टालनी चाहिए, अच्छाई आज ही कर डालनी चाहिए। और बुराई जितना टाल सकते हो टालते रहिए, टालते रहिए, क्या पता कल आपको मौका उस बुराई को करने का ना मिले। इसलिए अच्छाई शुरू करते रहिए जीवन में। आज से माथे पे तिलक जरूर लगाएं, हाथ में कलावा जरूर पहने और गले में तुलसी जरूर पहने। आप अपने धर्म का प्रचार करें। अब बहुत से लोग कहते हैं धर्म का प्रचार करना तो हम लोगों का हम लोगों का काम थोड़ी धर्म का प्रचार करना। जितना मेरा है उतना आपका भी है, आप भी कर सकते हैं। कौन कौन नेट चलाता है? जो जो नेट यूज करते हैं हाथ उठाइए। अपनी अपनी पिक्चर किसने लगा रखी है फेसबुक और इधर उधर पे, हाथ उठाए। अरे उठाइए ना, ज्यादा खूबसूरत मिस वर्ल्ड बन रहे हो और भैया तू मिस्टर एशिया है। मैं आपसे प्रार्थना करूंगा विशेष तौर पर बहनों से, माताओं से, आप अपनी पिक्चर हटा लीजिए। आजकल इतना गलत इस्तेमाल होता है। आप अपनी पिक्चर की जगह मेरे ठाकुर जी की पिक्चर लगाइए, भगवान की पिक्चर लगाइए और खूब धर्म का प्रचार करिए। अच्छा, वैसे कोई आपकी आईडी ऑन करे और वहाँ भगवान की छवि हो या आपके गुरु की छवि हो, लोग क्या कहेंगे सबसे पहले बताओ? आपकी क्या छवि जाएगी? ओपन करते ही क्या छवि जाएगी? He is a religious, he is a religious person. हो गया ना शुरुआत। तो एक फोटो बदलने से इतनी अच्छी शुरुआत हो जाती है। और अपनी लगा दो जरा टेढ़ी फेढ़ी सी, फिर क्या जाएगी छवि? ओ है भाई, तो क्यों हमें वो करवाना है? हमें कराना है क्या रिलीजियस पर्सन है, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो। आप सबसे मेरे प्रार्थना है, आप सब अपने घर में बैठे हुए धर्म का प्रचार कर सकते हैं, आप करिए। और हाँ, आप मुझसे भी डायरेक्ट जुड़ सकते हैं जो जुड़ना चाहें। कौन कौन ट्विटर पे मुझे फॉलो कर रहा है? हम्म, बाकी के इनको तो ज़रूरत नहीं है ना। कौन कौन कर रहा है? <laughs> आज जो भी चाहते हो कि हाँ मैं उनके जीवन में किसी काम आ सकता हूँ, आप मुझे ट्विटर पे फॉलो करें, फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं हमारे पेज को। आजकल के बच्चे इतने फास्ट हो गए हैं कि वो ये समझते हैं कि, मैं निवेदन करूंगा सभी बच्चों से शांति से सुने, एकदम शांति से। भैया what is this? हम सबको एक बात जरूर समझनी चाहिए कि अगर आज हम अपने माँ बाप की देखभाल नहीं कर रहे हैं, वो दिन भी दूर नहीं कि हमारे बच्चे आने वाले समय में हमारे पास बैठना भी पसंद नहीं करेंगे। Give and take.
You take whatever you do. आप जो देंगे आपको वही मिलने वाला है। तो हमें माँ बाप का आदर सत्कार अच्छे तरीके से करना चाहिए, ऐसा मैं मानता हूं। और जो हमारी कथाएं सुनते हैं, मैं भी वो बहुत इस चीज को समझते हैं। और जो सुनने नहीं आते, जो बार बार से सुन के चले जाते हैं, अब उनको तो क्या सिखाएंगे हम? हम उन्हीं को सिखा सकते हैं जो यहाँ आते, आज सिखाएंगे। और अभी मैं आपके क्वेश्चन ले रहा हूं, इसके बाद मेरी क्लास शुरू होनी है। अभी अभी मेरी क्लास शुरू नहीं हुई है, ये ध्यान रखना। अभी तो मैं सिर्फ वो सुन रहा हूं जो आप क्वेश्चन कर रहे हैं। जी
गुरुजी राधे राधे। गुरुजी आपने बताया था कि कभी पेरेंट्स को रिटर्न जवाब नहीं देना चाहिए, गुरुओं की सेवा करना चाहिए, पर हम खुद अपने क्रोध को कंट्रोल करते हैं, फिर भी कोई ऐसी बात हो जाती है कि पेरेंट्स को रिटर्न जवाब देने में आता है और उनको बुरा लगता है। मैं ये चाहती हूँ कि आप ऐसी कोई चीज़ बताइए जिससे हम अपने पेरेंट्स को खुश रख सकें।
नहीं, पेरेंट्स अगर उन्होंने ठान ही लिया है कि हमें खुश नहीं होना है, तो आप कैसे भी करके उन्हें खुश नहीं रख सकते। वो पेरेंट्स भी गलत हैं जो अपने अच्छे कर्म करने वाली संतान का साथ नहीं देते। अगर कोई बच्चा कथा सुनना चाहता है, अगर कोई बच्चा तीर्थ करना चाहता है, अगर कोई बच्चा भक्ति करना चाहता है, आजकल के पेरेंट्स किसमें सपोर्ट देते हैं? डांस इंडिया डांस है, लिटिल चैम्प, इनमें हमारे पेरेंट्स बहुत साथ देते हैं। छोटी छोटी बच्चियों को तेरह तेरह चौदह चौदह साल की, दस दस साल की बच्चियों को छोटे छोटे कपड़े पहना के मंच पे नचाते दुनिया के आगे, उसमें पेरेंट्स साथ देते हैं। लेकिन जब भक्ति करने के लिए हमारे पेरेंट बच्चे जाते हैं तो पेरेंट्स कहते हैं तेरी कोई उम्र नहीं, जब वो अच्छा ही सीखेगा नहीं तो तुम्हारे बुढ़ापे में काम कैसे आएगा। और ये बात हमारी समझ में नहीं आती। हम अपने बच्चों को क्या बनाना चाहते हैं ये हमें भी सोचना होगा। तो अच्छे माँ बाप वही हैं जो अपने बच्चों की अच्छाई में साथ दें, बुराई में नहीं। बुराई से तो बच्चों को रोकना चाहिए। रही बात आपके क्रोध की, तो जब क्रोध आए तो कम से कम गुरु के द्वारा दिया हुआ ग्यारह बार वो मंत्र जपा करिए, जिससे आपका वो क्रोध कंट्रोल में रहे। जी
गुरु जी के चरणों में सत प्रणाम।
माइक मुंह पे रखिए।
गुरु जी के चरणों में सत सत प्रणाम। मैं रितु शर्मा।
जी,
गुरु जी मुझसे क्वेश्चन ये है कि हमारी भारतीय संस्कृति ये क्यों है कि हमारे माँ बाप का ख्याल सिर्फ बेटे ही रखेंगे, बेटियां क्यों नहीं रह सकती? जब वो
ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ बेट
गुरु जी सभी जो भी माँ बाप है वो यही सोचते हैं कि सिर्फ लड़कियों की शादी करनी है, उन्हें ससुराल पहुंचाना है। उसके अलावा वो ये नहीं सोचते कि हमारी बेटी हमारे पास रह के हमारी सेवा करे। ऐसा क्यों है?
सस, ससुराल जाना, तो अगर आपकी मम्मी ससुराल नहीं आई होती तो आपका क्या होता?
तो बेटी दोनों घर क्यों नहीं संभाल सकती है? ये क्यों सोचते हैं कि सिर्फ बेटा ही संभालेगा?
तो इतनी परफेक्ट मशीन अभी लगाई नहीं है भगवान ने कि दोनों, क्योंकि एक घर भी अगर बेटी संभाल ले, ससुराल जाके अगर ससुराल को संभाल ले, तो यकीन मानो वो बेटी दोनों ही कुलों का नाम रोशन कर देती है, दोनों ही कुलों का नाम रोशन कर देती है।
बट गुरुजी ऐसा ही होता है कि ससुराल में लड़कियां संभाल लेती है और परिवार भी संभाल सकती है, लेकिन
अच्छा, आप ट्राई करके देख लो, अच्छा हो तो मैं आपको ब्लेसिंग्स देता हूं, भगवान करे आप दोनों घर संभाल सकें। और आप सब तैयार रहिए कि मैं आपको अभी कुछ बताने वाला हूं। नहीं, मुझे कथा भी करनी है और बहुत लेट हो जाऊंगा, लेकिन अभी मैं जो कह रहा हूं वो सुनते जाइएगा। एक दो क्वेश्चन के बाद मेरी क्लास शुरू होगी। जी,
राधे राधे गुरुजी, मेरा नाम स्नेहा चोपड़ा है, मैं इक्कीस वर्ष की हूँ। गुरुजी, नवरात्रों में किसी के घर नहीं जा सकते बाहर, ऐसा घर वाले बोलते हैं, क्योंकि मैं यहाँ आना चाहती थी पर मुझे नहीं आने दिया।
कहाँ? इंदौर से,
भोपाल से।
भोपाल से नहीं आने दिया? किसी के घर नहीं जाते, वो तो व्रत जो रखते हैं, जो नियम करते हैं, उनके लिए ये कुछ होता है कि जिनके घर में खेतरी बोई जाती है, दीपक जला के रखते हैं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ, तो फिर घर वालों को लगा होगा कि थोड़ा इसी बहाने से इसको यहाँ रख लो, लास्ट में एक दो दिन चली जाएगी।
हाँ, तो मैं कल ही आई हूँ गुरु।
कोई बात नहीं, बेस्ट ऑफ लक, जो आई हो तो ठीक है, ठीक है, आप खड़े हो जाइए।
कौन?
राधे राधे गुरुजी, मेरा नाम दिव्या भार्गव है, मैं अठारह साल की हूँ और मेरे मम्मी को राम नाम का मंत्र दिया है और मेरी मम्मी के अंदर से ही कृष्ण निकलता है, तो उससे कुछ फ़र्क तो नहीं है। और उनको सबके सामने दीक्षा दी गई है, वो आपसे दीक्षा लेना चाहती हैं तो वो ले सकती हैं। और मेरा एक और प्रश्न है कि जैसे भगवान कृष्ण ने पहले लीलाएं करी थी गोपियों के साथ, कलयुग कलयुग के भक्ति भी हैं जो चाह चाहते हैं कि कृष्ण भगवान उनके साथ फिर से वैसी लीला करें, तो क्या कृष्ण भगवान वैसी लीला करेंगे? और क्या तीन करोड़ तीन करोड़ गुरु मंत्र से अगर अगर तीन करोड़ गुरु मंत्र जप लो तो क्या भगवान मिल जाते हैं? और मेरा ये सौभाग्य है कि मैं आपसे बात कर रही हूँ।
जी, ऐसा मानते हैं।
आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम गुरुजी।
राधे राधे।
राधे राधे।
दीक्षा का विषय यह है, जो एक बार दीक्षा ले चुके हैं वो नहीं ले सकते दोबारा। दूसरी बात यह है कि हाँ, अगर आपका भगवान के भजन में मंत्र मन लगता है, मंत्र जपते हैं तैतीस तैतीस करोड़ तीन करोड़, तो भगवान जब श्रद्धा के साथ आपको देखते हैं तो वो दर्शन देने के लिए तैयार हो जाते हैं। राधे राधे आपको बोलना होगा सबको। अभी जितने भी बच्चे यहाँ पर आए हैं सभी लोग ध्यान से सुन लें, एकदम मन लगाएं। दस से पंद्रह मिनट या बीस मिनट में भी जितना भी मैं बोलूं आपको बोलना नहीं है, सिर्फ सुनना है। और इन प्रश्नों में या इन बातों में जो मैं अभी बोलने जा रहा हूं, इनमें आप सभी के क्वेश्चनों के आंसर भी मिल सकते हैं। तमाम बातें होती हैं, हम लोग कहते हैं हमारा धर्म ये करता है, हमारा धर्म, हम लोग अपने धर्म पर हजारों कमियां निकालते हैं। अपने माँ बाप में हम कमियां निकाल लेते हैं, अपने पूर्वजों में, अपने बड़ों में हम लोग कमियां निकाल लेते हैं।
जब हम दूसरों में कमियां निकालते हैं उस समय हम अपने आप को परफेक्ट समझते हैं, समझते हैं ना? हमारी नजर में परफेक्ट कौन है? बोले मैं। जब हम लोग साइकिल चला रहे होते हैं तो गाड़ी वाले को गाली देते हैं, तेरे बाप की है रोड, तू ही चलाएगा बीच रुपए। फिर साइकिल वाले को गाली देते हैं, कितना बदतमीज है, इसको साइकिल चलाना भी नहीं, बीच में चलाएगा, मरेगा, मर जाएगा। फिर थ्री व्हीलर वाले को गाली देते हैं। हर कंडीशन में मैं ही अपने आप को परफेक्ट समझता हूं, चाहे कंडीशन कोई भी हो। यह ठीक नहीं है। जो इंसान अपने आप को परफेक्ट समझता है वो कभी परफेक्ट हो ही नहीं सकता। No one can perfect in this world, neither I nor you. ना आप परफेक्ट है ना मैं परफेक्ट हूं, लेकिन इनपरफेक्ट ही इंसान को प्रेरित करता है कि वो आगे जाके काम करे, वो और प्रयास करे, वो उस कमी को दूर करे। इसलिए कबीर बाबा कहते हैं, निंदक नेरे राखिए आंगन कुटी छबाए। उन लोगों की जो बटरिंग करते हैं, जो चापलूस लोग होते हैं, जो चमचे लोग होते हैं, चमचा समझते हो ना, चापलूस लोग, बटरिंग करने वाले, ऐसे लोगों के बीच में कभी नहीं रहना चाहिए, क्योंकि वो हमें बिगाड़ते हैं, सुधारते नहीं हैं। You are looking so beautiful, it means he is lying. उसे जरूर तुमसे कोई स्वार्थ है, वो जरूर तुमसे कोई काम करवाना चाहता है। और अगर कोई तुमसे कहे I don't like your this thing, you are wrong, it means वो तुम्हारा सबसे बड़ा शुभचिंतक है, क्योंकि वो तुम में जो कमी देख रहा है वो तुम्हें बता रहा है और वो तुम्हें सुधारना चाहता है। और अगर तुम में सुधरने की कैपेबिलिटी है तो no doubt one day you will be perfect. एक दिन तुम परफेक्ट बन सकते हो। लेकिन कब? जब तुम में अपनी कमियां दूर करने की क्षमता होगी तब। इस दुनिया में कोई भी तुम पर कोई भी शक करे, लेकिन नहीं शक करते हैं तो परमात्मा तुम्हारे ऊपर शक नहीं करते। नहीं शक करते हैं तो तुम्हारे गुरु तुम पे शक नहीं करते हैं। नहीं शक करते हैं तो तुम्हारे मम्मी पापा तुम पर शक नहीं करते हैं। करते हैं क्या? वो लाख सुन लेते मेरी बेटी यहां गलत काम करके आई है, इसके बावजूद भी वो बेटी का हिफाजत करते। वो लाख सुन लेते हैं कि मेरा बेटा यहां गलत काम करके आया है, इसके बावजूद भी वो बेटे का साथ देते हैं। वैसे ही गुरु, वैसे ही गोविंद भी है। उन्हें पता है कि ये सब पापी है। तुम लोग पापी हो कि नहीं? बोलो, हो कि नहीं? हमारा जन्म ही पाप से हुआ है तो हम पापी क्यों नहीं होंगे? भगवान तो जानता है, He knows everything about yourself.
सब जानता है वो तुम्हारे विषय में। इसके बावजूद भी वो कहता है कि तू मेरी शरण में आ जा, मैं तुझे क्षमा कर दूंगा। लेकिन इसके बावजूद भी हम उसकी शरण में नहीं जाते, हम चले जाते हैं किसी और के हाथ में हाथ डालने के लिए। कॉलेज, स्कूल, स्कूल में क्या करते हैं? क्या करते हैं स्कूल में? पढ़ने जाते हैं, कुछ और करने? नाइन्थ क्लास से, एट्थ क्लास से, बोल दूं कि नहीं है, एट्थ क्लास से हमारा एक फ्रेंड हो जाता है। सिर्फ आठवीं क्लास से मेरा एक फ्रेंड होता है, और उस फ्रेंड के चक्कर में मैं अपने मां बाप को इग्नोर करता हूं, मैं अपने धर्मशास्त्रों को इग्नोर करता हूं, मैं अपने कल्याण, अपने भले को इग्नोर करता हूं, मैं अपने टीचर को भी इग्नोर करता हूं, मैं अपनी स्टडी को भी इग्नोर करता हूं, मैं अपनी लाइफ को भी इग्नोर करता हूं। ए लिसन टू मी, कोई भी बात नहीं करेगा। यहां तुम मेरे लिए आए हो ना आज, सिर्फ आज मुझे दो, सिर्फ आज मुझे दो, वो भी आधा घंटा, बाकी का पूरी लाइफ तुम्हारी है। सिर्फ एक फ्रेंड के चक्कर में मैं अपनी पूरे रिश्तेदारी को बर्बाद कर देता हूं, अपने संस्कार, अपनी सभ्यता। हम लोगों को माइक मिल जाए हम बड़ी बड़ी बातें करते हैं, थोड़ी सी कोई डिग्री प्राप्त कर ले तो फिर हमें लगता है हमसे ज्यादा परफेक्ट कोई नहीं है। लेकिन हम भूल जाते हैं हमें यहां पैदा किसने किया, हम भूल जाते हैं कि हमें पालने की जिम्मेदारी किसकी है, हम ये भूल जाते हैं कि हम ये आए क्यों हैं इस दुनिया में। कुछ याद है क्या क्यों आए हम लोग, क्यों आए? चार काम: जन्म लो, खाओ, कमाओ, बच्चे पैदा करो, सो जाओ और मर जाओ। This is your human life. This is not human life. If this human life, then what is the difference between human and animals? They are doing also. They have wife, they have job, they have children, they are also sleeping. हाँ या ना? आप लोग तो सब पढ़े लिखे हो, पढ़े लिखे हो कि नहीं? तो तुम में और उनमें अंतर क्या है? Dog also sleeping, dog is also, but we are not dog, we are human.
हम इंसान हैं, हम मानव हैं, हम में मानवता है, लेकिन कब है वो मानवता? ये आप इस बात को मतलब ही नहीं। Teacher teachers teaches me how to earn money, they are not teaching me how to live life. मैं आपसे पूछता हूं, आप मुझे बताइए, आप लोग पढ़ते किसके लिए हैं? सब लोग बड़े इंटेलिजेंट बैठे हैं यहां पर। कहां गई वो शिवजी वाली? बेटा ध्यान से सुनना जरा, है ना, प्लीज। आप सब बताइए, हम लोग पढ़ते किसके लिए? जोर से बोलिए। हम लोग पढ़ते हैं कमाने के लिए। कमाते किसके लिए? पढ़ने में कितना टाइम लगता है? कोई भी जॉब के लायक अगर पढ़ना हो तो कितनी साल लगती हैं? पंद्रह से बीस। और डॉक्टर वॉक्टर बनना हो तो पच्चीस। हाँ या ना? पक्का? पच्चीस साल लगे तुम्हें खाने की व्यवस्था करने में। कितनी साल? ध्यान से सुनना, इंग्लिश मीडियम सब, जितने भी इंग्लिश मीडियम बैठे सब सुनना। तुम्हारे मां बाप ने तुम्हें डॉक्टर बनाया, वकील बनाया, इंजीनियर बनाया, लीडर बनाया, लेकिन किसी ने भी तुम्हें अच्छा इंसान बनाने की शिक्षा नहीं दी। स्कूलों में भी यही सिखाया जाता है, ये डिप्लोमा कर ले, ये कर ले, इससे इतना बड़ा पैकेज मिलेगा, इससे इतना बड़ा पैकेज। हम लोग आजकल पैकेज के लिए जिंदा हैं। किसके लिए जिंदा हैं? कभी सोचा है कि तेरी लाइफ कितना बड़ा पैकेज है? सोचा है क्या? नहीं ना। आज कितने हसीन लग रहे हैं हम, जवानी है, आंखें सुंदर है, मोटापा है, कोई पतला है, बड़ा हैंडसम है, बड़ा ये है। तब तक ये बटरिंग करने वाले भी बहुत हैं, जिसे देखो टोटली बटरिंग करते हैं। लेकिन जब ये सब चला जाता है बुढ़ापे में, तब दादी को कोई कहता है I love you, दादा को कोई कहता है I respect you, I love you. जब भी तुम्हें तुम्हारी सुंदरता पर घमंड हो, जाके अपनी दादी से पूछना, दादी तुम्हें भी कोई फोन आता है क्या? दादी तुम्हें कोई मिस कॉल करता है क्या? दादाजी तुम्हारे पास भी किसी का मेल आता है क्या? दादाजी और दादी कहेंगे गुजरे वक्त की बात क्यों याद दिलाते हो, दिल रोता है। उस समय हम भी हसीन थे लाइक you, उस समय हमें भी लेटर आते थे, उस समय लोग हमसे भी चर्चा करते थे, लेकिन आज मेरा समय गुजर गया, आज मुझे कोई याद नहीं करता, आज मुझे अपने ही ठोकर मारकर बाहर कर देते हैं।
उनकी दशा पर रोना मत, उनकी दशा पे रोना मत, तैयार होना। You prepared yourself कि one day you will be face this thing, that situation. ये तुम्हें फेस करनी पड़ेगी, क्योंकि आज उनका है, कल तुम्हारा है, परसों किसी और का है। मैं पूछ रहा था, हम पढ़ते हैं कमाने के लिए, कमाते हैं, जोर से बोलिए, हम पढ़ते हैं कमाने के लिए, कमाते हैं खाने के लिए, खाते हैं जीने के लिए, जोर से बोलो ना, दोबारा बोलना, शुरू से लेके एंड तक। पढ़ते हैं, कमाते हैं, खाते हैं। एक सेकंड भी सोचा है तुम जी क्यों रहे हो? एक सेकंड भी सोचा है कभी जी क्यों रहे हो? बोलिए, क्यों जी रहे हैं? हैं? मां बाप तो तोते पहले चले गए, फिर तू भी चल उनके संग। हैं? What is your target your life? What is your aim of your life? What is your goal of your life? We don't know. I forget that. I don't want to remember. I am intelligent. We are fool. We are not intelligent. करोड़ रुपए छोड़ के कोई दो हजार रुपए में मान जाए, उसको आप इंटेलिजेंट कहेंगे कि मूर्ख कहेंगे? जवाब दीजिए। भगवान ने दो चार हजार रुपए हमको दे दिए, दो चार लाख रुपए हमें दे दिए, और अपने दर्शन जैसे हीरा जैसा अनमोल गिफ्ट अपने से दूर रख लिया, हमसे दूर रख लिया, और we are happy, I am millions, हम लोग पैसे वाले हैं, हम लोग ये हैं। जितने भी लोग यहां बैठे हैं, सब लोग स्वतंत्रता की आज़ादी उड़ना चाहते हैं, आसमान को छूना चाहते हैं, आकाश को छूना चाहते हैं। मुझे एक बात याद आ रही है, जरा सुन लीजिए, आपके काम आ जाएगी। एक बाप बेटा दोनों मिलकर पतंग उड़ा रहे थे। पतंग आसमान में उड़ रही थी, बहुत ऊंचाई पर उड़ रही थी। बेटे ने कहा, पिताजी इस पतंग को और ऊपर जाने दो, डोर छोड़ दो। डोर छोड़ दिया। पिताजी और जाने दो इस डोर को ऊपर। पिताजी ने कहा, जितनी डोर है उतनी तो छोड़ूंगा, उससे ज्यादा कैसे छोड़ दूं? बोले नहीं पिताजी, एक काम करिए, इस डोर को काट दीजिए, ये डोर पतंग और ऊपर चली जाएगी। पिताजी ने कहा ओके बेटा। उन्होंने वो डोर काट दी, पतंग उड़ी और ऊपर गई, लेकिन वो ज्यादा देर तक ऊपर रुक न सकी, धड़ाम से आकर नीचे गिर गई।
रुक जाओ, बजा लेना, मौका मिलेगा, सुन तो ले। शिवजी पे अभिषेक क्यों किया जाता है, सुन तो ले। काट दी, पतंग उड़ी और धड़ाम से नीचे गिर गई। बच्चा रोने लगा। बच्चे ने कहा पिताजी क्यों क्यों कट के ये नीचे गिर गई, इतना ऊपर उड़ रही थी, एकदम नीचे आ गई। तो पिताजी ने बहुत अच्छा जवाब दिया, तू नहीं तो कहा था काट दो, मैंने काट दी। अरे पिताजी गिरी क्यों? तब पिताजी ने जवाब दिया, बेटा पतंग तभी तक ऊपर उड़ती है जब तक वो किसी के हाथ में रहती है उसकी डोर, और जब डोर काट दी जाती है तो पतंग गिर जाती है। याद रखना, ये जितने भी नौजवान यहाँ बैठे हैं, जब तक आप अपने संस्कार रूपी डोरों से बंधे हुए हो तब तक आपको कोई नहीं गिरा सकता। और जिस दिन आप संस्कार रूपी डोर को काट देते हो, आपको गिरने से कोई नहीं बचा सकता, कोई भी नहीं बचा सकता। No one can save you in this world my dear, if you cut your connection with your religion, no one can save you. This is your this is your choice, this is your decision. If you want to connect, then you maintain your relation with your religion. If you want to cut, then it's okay. This is your choice. आप कहते हो I am always upset because you forget your religion. अगर तुम चाहते हो तुम्हारा सम्मान हो, first you respect yourself. Don't play with yourself. You are not common. तुम तुम्हारे मां बाप की औलाद नहीं हो, तुम्हें किसी और ने भेजा है जिसे तुम समझ नहीं पा रहे हो, जिसे तुम भूल बैठे हो। किसने भेजा है तुम्हें? क्या पति पत्नी के मिलने से औलाद होती है? होती है क्या? होती तो इस दुनिया में वैसे लोग क्यों रहते हैं जिनकी कोई औलाद ही नहीं होती? शादी हो गई, बीस साल हो गए, पच्चीस साल हो गए, मर गए, लेकिन कोई औलाद नहीं है, फिर क्यों? उन्होंने वही सब किया था जो औलाद वालों ने किया, फिर इन्होंने क्यों नहीं किया? इनके क्यों नहीं हुआ? क्योंकि तुम्हें और मुझे इस दुनिया में भेजने वाला तुम्हारे माँ बाप नहीं, मेरे माँ बाप नहीं, हमें और तुम्हें भेजने वाला वो परमात्मा है जिसने हमें यहां भेजा। वो परमात्मा है, उस परमात्मा ने हमें इस दुनिया में भेजा है। और उसी परमात्मा को इग्नोर करने के बाद अगर हम सोचें कि हम प्रसन्न रह सकते हैं, I am sorry to say you will not. तुम कभी खुश नहीं रह सकते, कभी नहीं। अगर खुश रहना है, अगर आनंद में रहना है, तो तुम्हें उस परमात्मा की उंगली पकड़नी पड़ेगी। आज जितने भी भारतवर्ष में आप देख रहे हैं, तीन साल की बेटी सुरक्षित नहीं है इस देश में।
और कहते हैं I am intelligent, we are intelligent, you are intelligent. इतना बुरा तो रावण और कंस भी नहीं करते थे जितना बुरा आज के राक्षस लोग करते हैं। ये लोग, किसका दोष है इसमें? बहन बेटियों का। तीन साल की बच्ची को क्या पता दुनिया किसे कहते हैं? पांच साल की बच्ची को क्या पता दुनिया किसे कहते हैं? यह कसूर है उन माओं की कोखों का जिन्होंने एक पैदा किया और राक्षस पैदा किया। उन्होंने कभी नहीं सिखाया जितनी इज्जत तू अपनी बहन की करता है उतनी इज्जत तू पड़ोसी की बहन की भी करना। उन्होंने कभी नहीं सिखाया। स्कूल से जब वो आया और कहता है मेरी गर्लफ्रेंड है, माँ बाप बड़े खुश होते हैं, अभी से अभी से ऐसा सोच रहा है, अच्छा कब मिलवाएगा अपनी गर्लफ्रेंड से। एक चांटा मारना चाहिए सबसे पहले माँ बाप के गाल पे, उसी बेटे को मारना चाहिए। तुम्हें शर्म आनी चाहिए तुम अपने बेटे से गर्लफ्रेंड की बात करते हो। बहुत से लोग मुझसे नाराज होंगे, क्या बच्चा भी चांटा मार सकता है? मार तो नहीं सकता, लेकिन शब्दों का चांटा जरूर मारना चाहिए अपने माँ बाप के गाल पे। जो माँ बाप अपने बच्चे को बदचलन बनाने के लिए प्रोत्साहित करते हो, उसे गलत रास्ते पर ले जाते हो। मुझे एक बात याद आ रही है, याद रखिएगा, सुनिएगा जरा, आपके काम की है। यहां जितने भी माँ बाप बैठे हैं वो भी सुन लीजिएगा। एक बेटा था, अपनी माँ के साथ अकेला रहता था। एक दिन वो पड़ोसी के घर में से रस्सी चुरा लाया। रस्सी चुरा कर लाया, अपनी माँ को दे दिया। माँ ने वो रस्सी लेकर बड़ी प्रसन्नता जाहिर की, अरे अभी गाय ने बछड़ा दिया, मैं तो सोच रही थी कि कैसे उस बच्चे बछड़े को बांधूंगी, तूने मेरी समस्या हल कर दी जो इस रस्सी को ले आया, अब इसी रस्सी से बछड़े को बांधूंगी, कह दिया। बच्चे को लगा मैंने बहुत अच्छा काम किया। अब वो बड़ा हो गया और रात दिन बड़ी बड़ी चोरी करने लगा। एक दिन वो रंगे हाथों पकड़ा गया, राजा के घर में चोरी की, रंगे हाथों पकड़ा गया, सजाए मौत मिली, फांसी की सजा मिली। और जब फांसी की सजा मिली तो उससे पूछा गया कि आखिरी तेरी इच्छा क्या है। जितने भी यंग बच्चे बैठे हैं, please listen to me carefully, ये सिर्फ वर्डिंग नहीं है, ये वो इतिहास है। देखो एक बात बता दें, जो अपनी गलतियों से सीखता है वो मूर्ख है, और जो दूसरों की गलतियों से सीखता है वो इंटेलिजेंट है। अपनी गलती से सीखोगे तो उतना टाइम खराब कर चुके होगे, और दूसरों की गलती से सीखोगे तो तुम अपना उतना टाइम सेव कर चुके होगे, बचा चुके होगे। इसलिए दूसरों की गलती से सीखना ये बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी बात होती है। इसलिए सीखो। उस बच्चे से पूछा तुम्हारी आखिरी इच्छा क्या है? उसने कहा मैं अपनी मां से मिलना चाहता हूं। मां आई, मां रो रही थी। जैसे मां पास में आई, उस बच्चे ने एक मारा खींच के गाल पे चांटा।
जबरदस्त चांटा मारा। वहां जो लोग थे बोले बड़े पापी है, मरने जा रहा है और अभी भी मरते समय अपनी माँ का अपमान कर रहा है, नरक में भी ठौर नहीं मिलेगा। ये चांटा मारा तूने, माँ भगवान होती है। बोले माँ भगवान होती है पर इसने भगवत्ता का कोई काम किया नहीं। ये चांटा मैंने इसलिए मारा क्योंकि मेरी माँ ने मुझे चांटा नहीं मारा। काश ये चांटा मेरे गाल पे तब पड़ गया होता जब मैंने पहले दिन वो रस्सी चुराई थी। अगर मुझे उस दिन वो चांटा पड़ गया होता तो आज मुझे फांसी पर न चढ़ना पड़ता। मुझे नहीं मारा गया इसलिए आज मैं इसके गाल पे मार रहा हूं। हे मेरे भाई बहन, ये माँ बाप भी गुनहगार होते हैं और बच्चे भी गुनहगार होते हैं। मैंने माँ बाप को सुनाने के लिए नहीं बुलाया है यहाँ, मैंने आपको सुनाने के लिए बुलाया है। कौन कौन चाहता है कि जिंदगी में सफल हों? कौन कौन चाहता है अपनी जिंदगी के गोल को प्राप्त कर सकें? क्या गोल है? क्या गोल है तेरा? तेरा सबका वही है। कौन कौन चाहता है भगवान से मिले मरने से पहले? चाहते हो? इसके लिए जरूरी है कि भगवान की बनाई हुई इस कंट्री में, इस सोसाइटी में किसी का अपमान मत करिए, किसी की इंसल्ट मत करिए। सबका सम्मान करते हुए भगवान का भजन करते रहिए। कभी भी भगवान को इग्नोर मत करिए, क्योंकि परमात्मा ही तुम्हारा सर्वस्व है, वही तुम्हारी बिगड़ी बनाता है, वही तुम्हारे पग पग पे काम आता है। मैं इन बच्चों से पूछना चाहूंगा, कितने खुश होते हो जब लड़कियों को घुमाते हो अपनी बाइक में, अपनी कार गाड़ी में, कार में? जब किसी लड़की को घुमाते हो, उसका एस एम एस अपने फ्रेंड्स को पढ़ाते हो, कितने खुश होते हो? बहुत। जिस समय हम अप, अपनी फ्रेंड का एस एम एस अपने फ्रेंड को पढ़ाते हैं, उस समय हम ये भूल जाते हैं कि मेरे घर में मेरी एक बहन है जिसने एस एम एस अपने फ्रेंड को भेजा है और वो भी ठीक इसी तरीके से उस एस एम एस को पढ़ा रहा है। चाहोगे अपनी बहन के इस एस एम एस को दुनिया पढ़े? चाहोगे? जवाब दो। मैं लड़कों से पूछ रहा हूं, जवाब चाहिए। किस किस की गर्लफ्रेंड है? हाथ उठाओ। हंसना नहीं, आप इधर देखते रहिए प्लीज, डरिए मत, अभी तुम्हारी भी बारी आने वाली है, तुमसे भी पूछूंगा। और कथा पंडाल में झूठ नहीं बोल सकते तुम, महापाप लगेगा, इसीलिए बुलाए तुमको यहां। बताइए किस किस की गर्लफ्रेंड है? उधर क्यों देख रहे हो? तुमने रखी थी?
मुझे मालूम है, है ना? लेकिन कभी अपनी बहन से पूछा है कि उस कथा पंडाल में कोई ऐसा तो नहीं था जो तुझे ध्यान में रख के हाथ उठा रहा हो? था? पूछा? जैसे तुम अपनी बहन के लिए पॉजिटिव हो, वैसे ही उसका भी भाई उसके लिए पॉजिटिव है। कभी भी उस रास्ते पे मत जाना जहां तुम्हारी बहन चली जाए तो तुम्हारी आंखें झुक जाए। कभी ऐसा मत करना। दूसरे की भी बहन को अपनी बहन समझो। आज इस संसार में, आज इस भारत में तीन तीन साल की बच्ची सुरक्षित नहीं है। बजे आज का बच्चा शैतान हो गया, धर्म से दूर चला गया, गंदी गंदी बुक्स पढ़ता है, गंदी मूवी देखता है, गंदी गंदी साइट देखता है, और फिर वो इम्प्लीमेंट किसी पे भी करता है। आज से पच्चीस साल पहले इतने नहीं होते थे, तीस साल पहले इतने नहीं होते थे, क्योंकि तीस साल पहले इतने आध्यात्मिक लोग थे, वो सदग्रंथ पढ़ते थे, वो रामायण पढ़ते थे। और इंडोनेशिया में चले जाओ, वहां आज भी रामायण पढ़ी जाती है, तुम्हारे देश में रामायण नहीं पढ़ी जाती। अमेरिका में गीता पढ़ाई जाती है, तुम्हारे देश में गीता नहीं पढ़ाई जाती। अगर तुम्हारे देश में गीता और रामायण पढ़ाई जाए, मैं दावे से कहता हूं तुम्हारे देश में रेप होना बंद हो जाएगा। रामायण पढ़ने वाला बेटा राम बनने की कोशिश करेगा और रामायण पढ़ने वाली बेटी सीता बनने की कोशिश करेगी। और सीता बॉयफ्रेंड नहीं रखती, शूर्पणखा रखती है, सीता नहीं रखती। और मेरे देश में सीता पैदा होती है, शूर्पणखा पैदा नहीं होती। मेरे देश में राम पैदा होता है, रावण पैदा नहीं होता। कौन कौन चाहता है रावण बनना और कौन कौन चाहता है राम बनना? सीता बनना कौन कौन चाहता है? लेकिन उसके लिए जरूरी है, कौन कौन चाहता है? हाथ उठाए। हाँ, सीता बनने के लिए जरूरी है सिर्फ राम से प्यार किया जाए। राम बनने के लिए जरूरी है सिर्फ सीता से प्यार किया जाए। और मानव जाति में अगर पैदा हुए हैं तो सिर्फ अपने पति पत्नी से ही प्यार किया जाए, किसी और से न किया जाए। यही सिखाता है तुम्हारा धर्म, यही सिखाती है तुम्हारी आज की क्लास, और यही है तुम्हारा सदमार्ग। जितने भी टीचर लोग यहाँ बैठे हैं, हमारी भी मिस्टेक है, हम अपने बच्चों को सिर्फ वो सिखाते हैं जिससे वो पास हो जाए। मॉरल खत्म हो गया है।
मॉरल नहीं हमारे अंदर अब। आजकल विद्या जो है वो व्यवसाय बन गई है। I am sorry, कोई बुरा न मानना। एक चौथी क्लास में पढ़ने वाले, पहली क्लास में पढ़ने वाले बच्चे की फीस पच्चीस तीस हजार रुपए पर आ, पर ईयर। ये अन्याय नहीं है? नहीं, ये शोषण नहीं है? लेकिन चलो ये भी ले लो, ये भी ले लो, लेकिन उनका मॉरल तो जगा दो, उन्हें बता तो दो तुम किस किस देश में हो। What is your religion, what is your religion teaches you, how to make your life good human being. नहीं पढ़ाते, नहीं पढ़ाते, और ये गलत है। अगर इन बच्चों को बचपन में अध्यात्म की एक क्लास दी जाए पर डे, मैं यकीन के साथ कहता हूं इस देश की बहन बेटी सुरक्षित हो जाएगी, इस देश के बच्चे समझ जाएंगे इस बात को। तो आप सब जो यहां आए हैं, जितने भी यंग बच्चे, कौन कौन आज की क्लास को अपने जीवन में थोड़ा बहुत उतारने की कोशिश करेंगे?
पूज्य महाराज श्री का स्वप्न विश्व में शांति और घर घर में भगवान के नाम का वास, इस संकल्प को एक महाअभियान बनाने का बीड़ा उठाया है श्रद्धेय शांतिदूत Shri Devkinandan Thakur Ji ने। भौतिकता के दौर में भटक रही युवा पीढ़ी को भी अपने महाअभियान से जोड़कर उनको भी भगवत भक्ति के रस से सराबोर करने का दृढ़ निश्चय किया है महाराज श्री ने। साथ ही विश्व शांति सेवा चैरिटेबल ट्रस्ट महाराज श्री के अध्यक्षता में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भगवत भक्ति के प्रचार के साथ मानवता की सेवा के लिए भी प्रतिबद्ध है। जरूरतमंदों की सहायता और विषम परिस्थिति में महाराज श्री ने सदैव सबके लिए अपना हाथ बढ़ाया है। आप भी श्रद्धेय शांतिदूत Shri Devkinandan Thakur Ji के महाअभियान में अपना पुनीत सहयोग प्रदान कर सकते हैं। फाउंडर मेंबर पांच लाख इक्यावन हजार रुपए, समिति मेंबर दो लाख इक्यावन हजार रुपए, कार्यकारिणी मेंबर एक लाख इक्कीस हजार रुपए, सह कार्यकारिणी मेंबर इक्यावन हजार रुपए, आजीवन सदस्य ग्यारह सौ रुपए। आप अपना सहयोग विश्व शांति सेवा चैरिटेबल ट्रस्ट के भारतीय स्टेट बैंक मथुरा शाखा के खाता संख्या तीन शून्य आठ आठ शून्य नौ चार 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 पाँच तीन में जमा करा सकते हैं। मासिक पत्रिका शांति संदेश एवं महाराज श्री द्वारा गाए हुए सुंदर सुंदर भजनों की सीडी व श्रीमद् भागवत कथा एवं श्री राम कथा के डी वी डी सेट प्राप्त करने के लिए संपर्क करें। Jyoti music company, Shanti Seva Dham, Jhatikra, Vrindavan road, Vrindavan, Mathura, Uttar Pradesh. Phone number zero seven three five triple one triple two one, zero seven three five triple one triple three one. Delhi कार्यालय C five oblique ninety, first floor, sector six, Rohini, New Delhi double one zero zero eight five. Phone number zero double one four seven five six four double zero eight. Mobile nine two one double two one zero one four three. Website W W W dot V S S C T dot com, W W W dot Shanti Seva Dham dot in. Email info at V S S C T dot com. Twitter D N slash Thakur slash G. Facebook Devkinandan Thakur ji V S S C T.
Jyoti Music Company.